So hey guys, welcome back on Palworld and आज मैं इस गेम को खेलने वाला हूँ 500 डेज के लिए। मैं ऑलरेडी इस गेम को चार अलग अलग पार्ट में 400 डेज के लिए खेल चुका हूँ, जिनमें हमने अपनी जर्नी की शुरुआत की थी एंड उसी के साथ हमने काफ़ी सारे वेज को डेवलप किया और हम काफ़ी सारे टावर बॉसेस से लड़े। हमने काफ़ी सारे अल्फा पल से बैटल भी की जिनको हमने हराया एंड कैच भी किया और हमने बहुत कुछ किया। बट आज की इस वीडियो के अंदर मैं काफ़ी सारे लेजेंडरी पल से बैटल करके उन्हें कैच करने वाला हूँ। So hey guys, I am Alex and welcome back on Poke 555। तो चलिए चलते हैं palworld के 500 डेज के जर्नी के अंदर। तो अगले वीडियो में हमने काफ़ी सारे टावर बॉसेस को हराया था एंड हमने अपना ये वाला बेस को भी डेवलप किया था जो कि अभी काफ़ी औसम है, जिसमें तुम देख ही सकते हो अपना फायर ब्रीथिंग ड्रैगन अपने बेस को लाइट अप कर रहा है एंड ऑल्सो यहाँ पर अपना है फार्मिंग एरिया एंड ऑल्सो कुछ पल्प यहाँ पर सोए हुए हैं एंड ऑल्सो यहाँ पर कुछ नहाने की जगह भी है एंड इसके अपोजिट में कुछ ब्रीडिंग फार्म है अपना। और जिन्होंने मेरे घर को अच्छी तरीके से नहीं देखा उनको मैं अपना घर दिखा देता हूँ। तो इस साइड में लार्ज पर्ल बेड एंड यहाँ पर कुछ अपना बैठने का जगह एंड उसी के साइड में अपना सोने का वाला एरिया जहाँ पर हम सोते हैं एंड उसके ऊपर है अपना सेकंड फ्लोर जहाँ पर कुछ पर्दे वर्दे लगे हैं एंड उसके साइड में अपना खाने के लिए टेबल वेबल लगा हुआ है। एंड ये वाला मेरा फेवरेट एरिया है जहाँ पर बैठ के मैं पियानो बजाता हूँ because ये मुझे बहुत पसंद है। बाय the way, अगले वीडियो के एंड में तुम लोग को याद होगा कि मैं एक बहुत ही पावरफुल टॉप बॉस से लड़ने गया था जिसने हमें मसल दिया था। बट एक्चुअली जब मैं उसे लड़ने गया था ना, मुझे रास्ते में एक बहुत ही पावरफुल अल्फा पाल देखने को मिल गया था जो कि सुजाकू। तो अब मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं इसे कैच करने जाऊंगा एंड ऑल्सो मैं एक न्यू बैम में जा रहा हूँ तो वहाँ पर काफी सारे पल्स को मुझे कैच करना होगा। तो उसके लिए मैं काफी सारे पल्स पे बनाने आ गया जहाँ पर मैंने बहुत सारे हाइपर स्फीयर क्राफ्ट करने रख दिए। एंड जब तक ये क्राफ्ट हो रहा है मैंने सोचा मैं एक पल को इनहांस कर देता हूँ। तो सुजाकू से लड़ने के लिए अपना फुल ग्लोव वाटर टाइप है जो कि बहुत ही पावरफुल है, तो मैंने इसके अटैक को इनहांस कर दिया एंड लिटरली मैंने इसके अटैक को 100 पॉइंट बढ़ा दिया, जिसके बाद इसके अटैक हो चुकी थी 700। एंड इन सब के बीच फाइनली से मेरे सारे हाइपर स्फीयर बन चुके हैं एंड अब मुझे अल्ट्रा स्फीयर को क्राफ्ट करना है, बट उसके लिए अपने पास रिफाइन आयरन इंगट नहीं है। तो आयरन लेने के लिए मैं अपने आयरन फार्म में चला गया एंड वहाँ पर जाके मैंने कुछ 600 आयरन वहाँ से लाए एंड उन सबको बाद में ब्लेज मड से मेल्ट करवा के रिफाइन आयरन इंगट में कन्वर्ट कर दिया। वही वैसा रिफाइन आयरन इंगट बनने के बाद मैंने यहाँ से आके कुछ 20 अल्ट्रा स्फीयर को क्राफ्ट होने रख दिया, जिसको फिर तुरंत ही मेरे सारे एनिमीज से मिलकर क्राफ्ट भी कर दिया। तो अब अपने पास पावरफुल स्पीयर्स हो चुके हैं, तो फाइनली के साथ मैं जा सकता हूँ न्यू बाम में बहुत सारे पल्स को कैच करने। बट उससे पहले मुझे याद है कि तुम लोगों ने कमेंट किया था कि ग्रिसबोल्ट एंड लेम्बुल का ब्रीडिंग करा, उससे एक बहुत अमेजिंग पल निकलेगा। तो अपना सबसे पहला पल तो ग्रिसबोल्ट है जिसको मैंने यहाँ पर रख दिया ब्रीडिंग के लिए एंड लेम्बुल के लिए तो ऑफकोर्स मैं अपने प्यारे बफी को चुनूंगा। एक्चुअली तुम्हें पता है ये मेरा बहुत ज़्यादा ही अच्छा दोस्त है एंड मुझे लिटरली अभी तक इसका जेंडर नहीं पता था, बट जब मैंने इसको यहाँ पर फेंका मुझे पता चला कि फीमेल है, मतलब जिसे मैं शुरुआत से अपना अच्छा दोस्त माना था ये तो एक लौंडिया निकली। मेरी वो जो भी हो, फिर मैंने एक मेल लैम्बुल को कैच किया एंड उसके बाद फाइनली से मैंने इसे ब्रीडिंग हॉल में रख दिया ब्रीड होने के लिए। एंड अब देखने के तुम लोगों ने जो कमेंट किया था लेजेंडरी पल निकलेगा, देखते हैं इन लोगों के ब्रीडिंग से कौन सा लेजेंडरी पल निकलता है। तो सब काम खत्म हो चुका है, तो अब मैं निकल चुका था डेजर्ट बायोम की सफर की ओर, जहाँ पर मुझे पता है बहुत से न्यू पल मिलने वाले हैं। और फिर कुछ जगह सफर के बाद मुझे कुछ न्यू पल्स दिख भी गए जो कि थे रॉबिन क्विल, बट उनके टेरा फॉर्म में। तो मुझे इनको कैच करना था इसलिए मैंने इनको थोड़ा डैमेज दी, बट ये लोग कुछ ज़्यादा स्क्विशी थे इसलिए मर गए। एंड लास्ट वाले को मैंने कैच करने की ट्राई तो की बट बेचारा वो ही मारा गया, मतलब मेरा फर्स्ट ग्रुप कुछ ज़्यादा पावरफुल बन चुका है। मेरे फिर आगे मुझे कुछ इलेक्ट्रिक पल्स मिले थे जिनमें से एक को मैंने कैच कर लिया था अपना हाइपर स्पीयर थ्रो करके। और फिर मैं आगे बढ़ ही रहा था कि मुझे पीछे से एक रॉड सुनाई दी एंड ये थी एक सुजाकू की जो कि मैं बैटल के लिए पुकार रहा था। तो फिर क्या था, मैंने अपने फर्स्ट ग्रुप को भेजा एंड मैंने भी एक अटैक की जिसके बाद ये पूरा लो हो चुका था।
एंड फिर अपने सेकंड अटैक के साथ फल ग्लोब ने इसे फिनिश आउट कर दिया। मतलब मेरा फल ग्लोब कुछ ज़्यादा ही पावरफुल हो चुका है। एंड लिटिल इसकी हालत देखो भाई, ये क्या हो चुका है भाई तेरे साथ, इसके पंख कैसे भाई गिरे पड़े हैं, जो भी औसम है। फिर आगे मुझे कुछ और रॉबिन को देखने को मिल गए थे, जिनमें से एक को डैमेज करके मैंने फाइनली से उसे कैप्चर कर लिया अपने हाइपर स्पीयर के साथ, वो भी वन थ्रो के अंदर। हाँ ये काफ़ी ईजी था। तो उसके बाद सफ़र पे मैं थोड़ा और आगे निकल गया, जहाँ पर मुझे एक डायनासोर लक्स दिखा। मतलब ये डायनासोर अपने लक्स फॉर्म में है, जो कि काफ़ी ज़्यादा औसम है। एंड ये इलेक्ट्रिक एंड ड्रैगन टाइप है। एंड ये आते ही भाई मेरे ऊपर इलेक्ट्रिक शॉक बरसाना शुरू कर देता है, जो कि मुझे अच्छा ही लग रहा था। बाय the way then फिर मैंने इसे थोड़ा बहुत लो किया एंड फिर मैं इसे कैच करने की ट्राई कर रहा था, बट भाई बहुत ज़्यादा नखरे दिखाता है। बहुत से पल पर फेंकने के बाद भी कैच नहीं होता and end of the time में मारा ही जाता है। बेचारा भाई ऐसे ही कैच हो जाता, मतलब यार क्या ही नखरे दिखा रहा था मुझे। फिर इसके बाद ही आगे मुझे एक डॉग का फैमिली देखने को मिल गया, जिसमें से एक को हमने कैच करने डिसाइड कर लिया था, तो इनको मैंने थोड़ा बहुत डैमेज दी। एंड फिर इनमें से एक के बाद मैंने अपने पल्स पे फेंक के उसे कैच भी कर लिया। एंड इनके बाकी दो मेंबर्स बहुत ज़्यादा नखरे दिखा रहे थे, तो मैंने उनको सीधा ऊपर वाले के पास ही भेज दिया। एंड फिर उसके बाद मैं डिजर्ट में हमको और बहुत ही ज़्यादा अंदर निकल गया सुजाकू को ढूंढते ढूंढते। बट काफ़ी टाइम तक ढूंढने के बाद वो बंदा मेरे को मिल नहीं रहा था। बट उसी बीच मुझे एक शहर दिखा, भाई जादुई नगरी यार, मुझे अलादीन के शहर की तरह लग रहा था। तो मैंने डिसाइड किया मैं इसमें जाऊंगा, तो फिर कहता मैं तुरंत इसको निकल पड़ा। एंड फिर मैं इस शहर के काफ़ी ज़्यादा करीब भी आ चुका था। मैं ये विलेज के अंदर घुसने के बाद मुझे पता चलता है कि ये विलेज तो भाई अंदर से टूटा फूटा पड़ा है। शायद से जादूगर जफर ने ये तोड़ दिया जैस्मिन के लिए। जो भी हो मैं इसके अंदर निकल गया। एंड जितना अंदर जा रहा था मुझे और डर लग रहा था। बाय the way पता नहीं यहाँ पर कुछ लोग रहते थे एंड इनको देख के मुझे सच में विश्वास हो गया कि ये अलादीन का ही शहर है। बट जो भी हो ये शहर अंदर से पूरा ही टूटा फूटा पड़ा हुआ है। तो उसके बाद मैं शहर से बाहर निकल गया because मेरा मेन मकसद था सुजाकू को ढूंढना। एंड इस बार कुछ देर ट्रैवल करने के बाद फाइनली मुझे सुजाकू आसमान में दिख गया था, जो कि अपना अल्फा बॉस था, जो कि लेवल 45 का है। मुझे पता है बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बट जो भी हो मैंने इससे बैटल शुरू कर दी थी। एंड इसे बताने की मैं इससे लड़ने के लिए लाया हूँ अपने फल ग्लोब्स को, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है एंड ये इसको इजीली मेल्ट भी कर सकता है। बट then फिर मैं इसके ऊपर डैमेज करना शुरू करता हूँ। मैंने पहले अपने पंछी को भेजा इसे लड़ने के लिए, बट फिर ये उस्ताद ही दिखा रहा था भाई मेरे सामने, मतलब आके मेरे को भी डैमेज वैमेज कर रहा था थोड़ा बहुत। एंड उसके बाद ये डायरेक्टली भाई मेरे ऊपर रश करना शुरू करता है। मैं सोचता भाई तू मेरे को मारेगा, तो फिर क्या था मैं इसे थोड़ा डिस्टेंस मैनेज करता हूँ। एंड अभी बारी था फल ग्लव्स को निकालने का, तो फिर क्या था मैं इसे निकाल देता हूँ। एंड अब देखना भाई कितनी ज़्यादा अब इसकी एल लगाएगा। तो फल ग्लोब आती है भाई अपना पावरफुल अटैक इसके ऊपर लॉन्च करता है, जो कि इसको काफ़ी अच्छा डैमेज दे रहा था। एंड आफ्टर एट फल ग्लोब इसे काफ़ी ज़्यादा ही लो करता है, मतलब थोड़ा बहुत अटैक करता है। एंड फिर हम लोग बहुत देर तक बैटल करते हैं एंड हम लोग उसको स्लो करते हैं थोड़ा बहुत। इसके बाद मैं अपने एनुबिस को छोड़ देता हूँ एंड अपना अल्फा एनुबिस भाई आते ही मतलब एक अटैक करता है एंड सुजाकू को बहुत लो कर देता है। मतलब एनुबिस भाई सच में सैवेज है, वो अपने दो ही अटैक के साथ बिल्कुल लो कर देता है सुजाकू को। तो फिर मैं एनुबिस को वापस से बुला लेता हूँ। एंड अब मैं इसे धीरे धीरे डैमेज दे रहा था ताकि ये मर ना जाए। एंड मैंने अपने एनुबिस को भी नो अटैक का कमांड देके रखा था। बट वे then फिर मैंने इसको पल्स पे फेंकना शुरू किए। एंड मेरे पास 42 अल्ट्रा पल्स पेयर है, मतलब मैं इसे कैच तो कर सकता हूँ। बाय the way मुझे पता था काफ़ी अल्ट्रा पेयर लगने वाले हैं, बट जो भी हो मैं बिल्कुल प्रिपरेशन के साथ आया था। बट मुझे ऐसा लगा था ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बस 3 पल्स पेयर फेंकने के बाद फाइनली किसी एक कैच हो गया।
मतलब ये बंदा तो एकदम सस्ता माल निकला, बहुत इजी तरीके से कैप्चर हो चुका है। मुझे सुजाकू को पकड़ने के बाद घर जाने के टाइम मुझे और एक डायनासोर लक्स मिल गया था, मतलब इसी की कमी रह गई थी, बेचारा मर गया था अगली बार। बट इस बार मैंने इसे अपना पल्स पे थ्रू करके इसी तरीके से कैप्चर कर लिया एंड फाइव तरीके से अपना सैंड बायोम का सफर बिल्कुल ओपी रह गया। तो उसके बाद मैं गाँव के पास वाले टेलीपोर्टर में आके वहाँ से फास्ट ट्रैवल करके आ जाता हूँ अपने बेस में वापस। एंड फिर मैं अपने सुजाकू की स्टेट चेक करने लग जाता हूँ। एंड लिटरली मेरे को लगा था कि इसके पास फ्लेम एम्पायर की एबिलिटी होगी, बट इसके पास बस सीरियसनेस है। मतलब कहा ये अग्नि का सम्राट बनने जा रहा था, बंदा सीरियस कंडीशन में चला गया। बट फिर मैंने देखा कि मैं इसके शैडल भी बना सकता हूँ, बट इसको अनलॉक करने के लिए अपने पास टेक्नोलॉजी पॉइंट की कमी है, तो फिलहाल के लिए तो मैंने इसे रहने दिया। और वैसे मैं काफी टाइम से वैसे बाहर था, तो ऑफकोर्स इन दोनों ने मिलकर एक अंडा तो दे दिया था एंड ये पता नहीं एक स्मॉल एक था। अगले वीडियो का फर्स्ट कमेंट था इसलिए मैंने इसको पिक किया था, but I don't know why, but इससे कॉमन निकला एंड लिटरली इसके अंदर से निकला मुर्गा। मैं इस मुर्गे का तो नहीं पता, लेकिन सब्सक्राइबर्स ने मिलकर मैंने मुर्गा जरूर बना लिया। जिसने भी कमेंट करना, सच बता रहा हूँ तुझे इसके अंडे फेंक के मारूंगा। वही भी इन सब के बाद मैं अपने केक फार्म में आ गया, मतलब ब्रीडिंग के लिए केक की जरूरत पड़ती है, मैंने अनलिमिटेड केक फार्म तो बना के रखा ही था। बट अगले वीडियो में मैंने तुम लोग को बताया था कि यहाँ पर काउ मिल्क कम दे रही है, हनी भी इस पे हनी कम कलेक्ट कर रहे हैं एंड ऑल्सो अपने मुर्गे भी अंडा कम दे रही है। बट एक्चुअली मैं गलत था, because जब मैंने फिर यहाँ से फूड बार के अंदर देखा ना, यहाँ पर लिटरली बहुत सारे मिल्क, बहुत सारे हनी एंड बहुत ही सारे एग्स पड़े हुए थे। मतलब इन्होंने भाई चेस्ट बना रख के सब यहाँ पर रख दिया। तो फिर मैं इन सबको लेके आके बहुत सारे केक बनाने की सोचता, बट उसके लिए अपने पास फ्लोर की कमी थी। बट जो भी हो, फिर मैं पैनकिंग को बहुत सारे फ्लोर बनाने दे देता हूँ। एंड ऑल्सो रात भी हो रही थी, तो रात को तो एक ही चीज़ करना बनता है ना, सोना। तो फिर क्या था, मैं जाके आराम से सो गया। एंड नेक्स्ट सुबह उठते मैंने एक न्यू ब्रीडिंग करने की सोची, तो उसके लिए सबसे पहले चाहिए था अपना एनुबिस, जिसको मैंने रख दिया अपना अल्फा एनुबिस को। एंड अपना फीमेल पल के लिए मैं एक दूसरे पल की फैमिली में आ गया एंड उन्होंने भी मेरा बहुत अच्छा स्वागत किया था। तो मैंने भी उनको मिठाई दी जो कि मैं अपने साथ लेके आया था। एंड मिठाई खाने के बाद उनके घर वाले कुछ ज़्यादा ही खुश हो गए एंड सारे बेहोश होकर नीचे गिर गए। जिसके बाद अब मैं इस छोटे मोटे पल को कैच करने वाला था, बट अगर मैं इसको एक ही गोली मारता हूँ तो ये मर जाएगा। तो मैं इसे अपने छोटे वाले हैंडगन से थोड़ी बहुत डैमेज देता हूँ एंड इस बेचारे के एल लगा देता हूँ। एंड इसके बाद फाइव तरीके से मैं इस पर अपना गीगा पल्स को थ्रो करता हूँ एंड वन थ्रो इजी तरीके से ये बंदा कैप्चर हो भी जाता है, मतलब it's easy. By the way capture होने के बाद मैंने इसको रख दिया था ब्रीडिंग के लिए एनिबिस के साथ। एंड अब देखो ये मैं खुद ब्रीडिंग करवा रहा हूँ, तो तुम समझ सकते हो कोई अच्छा सा पल निकलने वाला है। एंड लेटर इन दोनों की ब्रीडिंग से जो भी पल निकलेगा मैं इसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो जब तक ये ब्रीडिंग हो रहा है मैंने डिसाइड किया कि मैं बॉस जर्मनटाइट को पकड़ूंगा जो कि बहुत पावरफुल है। बॉस जर्मनटाइट वाटर टाइप का था, तो उसके लिए मैंने अपने टीम में इलेक्ट्रिक टाइप अपने ओशार्क को ले लिया। एंड then फिर मैं तुरंत ही निकल पड़ा उस जर्मनटाइट से बैटल के लिए, जहाँ पर मुझे बहुत देर तक सफर करना पड़ा। बट उसके बाद फाइट किसी में आ चुका था उसके इलाके में एंड सामने जो तुम आइलैंड देख रहे हो उसके अंदर वो जर्मनटाइट रहता है। तो फिर क्या था, मैं उसके लिए निकल पड़ा। भाई वो पानी के बीच में रहता है तो काफ़ी ज़्यादा रिस्क है, मैं पानी में डूब के मर भी सकता हूँ। बट जो भी हो, फिर मैं इस पानी के बीच में चला जाता हूँ एंड फिर मुझे वो जर्मनटाइट दिख भी जाता है। अब बारी से लड़ने की, तो मैं अपने एक एक्वा बॉल इसके मुंह पे फेंक के मारता हूँ एक बहुत ही अच्छी तरीके से एंड अच्छे एक्यूरेसी के साथ फाइन तरीके से ये इस पर हिट भी होता है। एंड उसके बाद मैं अपने पल से नीचे उतर के लीफ मंक की एनर्जी को पिक कर लेता हूँ। I don't know मैं बैटल के पीछे क्यों कर रहा हूँ, बट जो भी है अच्छा है। बाय the way इसके बाद ये मेरे पीछे पड़ गया था एंड मैं इसे भाग ही रहा था कि भाई मैं पानी में गिर गया एंड ये बंदा अकेला मुझ पर अटैक नहीं कर रहा था। भाई इसने अपने बंदे बिठा के रखे थे साइड में, तुम देख सकते हो दूसरे बंदे भी भाई मेरे पे अटैक करे, मतलब भाई इसने बंदे बिठा के रखे हैं। भाई फिर मैंने भी निकाल दिया अपने शार्क को बाहर एंड फिर ये आते ही बहुत बड़ा इलेक्ट्रिसिटी का भाई चटकारा लगाता है एंड इसी के साथ बहुत गंदे तरीके से इसके सारे बंदे फिनिश आउट हो जाते हैं। बट इसी चक्कर में मेरे को भी एक हाइड्रो कैनन लग चुका था जो कि मेरे को काफ़ी अच्छा डैमेज दे रहा था। बट जो भी हो शार्क भाई अपना अलग लेवल का है because ये जर्मन टाइट के ऊपर बहुत ही भारी पड़ रहा था एंड ऑल्सो ये इसको बार बार इलेक्ट्रिसिटी का चटकारे दे रहा था जिसके खातिर ये पैरालाइज भी हो रहा था। तो फिर क्या था, हमने काफ़ी देर तक इसके साथ बैटल की एंड फिर अपना शार्क पानी में डूब रहा था एंड इसको बहुत ज़्यादा डिसएडवांटेज भी हो रहा था। एंड फिर वो शार्क मरने वाला था कि मैंने डायरेक्टली उसे स्विच करने का सोचा। तो फिर मैंने इस डायरेक्टली वो शार्क को वापस बुला के यहाँ से भेज दिया था अपने ब्लेजमट को, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल तो नहीं है बट ऑफकोर्सली ये थोड़ा देर तो होल्ड कर सकता है जितनी देर में वो शार्क वापस से हील हो जाएगा। बट उसी बीच ये वाटर ड्रैगन मेरे ऊपर एक बहुत ही खतरनाक हाइड्रो कैनन फेंकता है जिसको मैं इजी तरीके से डॉज तो करता हूँ, बट जो भी हो ये काफ़ी खतरनाक था। बाय the way फिर हम दोनों की बैटल बहुत देर तक चलती है एंड उसी बीच अपने शार्क को टाइम मिल चुका था वापस से रिकवर होने की, तो यहाँ आके अपना इलेक्ट्रिक शॉक मारना शुरू करता है एंड ऑल्सो जर्मन टाइट की नानी भी याद दिलाया था उसे। बाय the way शार्क का लेवल कम था तो ये इतना डैमेज नहीं कर पा रहा था, बट जो भी हो फिर जर्मन टाइट मेरे पीछे पड़ जाता है एंड उसके बाद लिटरली भाई मैं यहाँ से इसके अटैक से मरते मरते बचता हूँ। तुम देख सकते हो कितने कम एच बची है मेरी। बट जो भी हो शार्क इसको भाई अच्छी तरीके से इसकी नानी याद दिला रहा था एंड सारा बदला ले रहा था जितना इसने मेरे को सताया था। By the way after that अब मुझे अपने रिकवर होने के लिए टाइम चाहिए था, तो मैंने अपने पल्स प्लेयर को थ्रो करके थोड़ा टाइम बाई किया because अगर ये बंदा मेरे पे एक भी अटैक करता है तो मैं मर जाने वाला हूँ। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं पल्स प्लेयर थ्रो करके इसके पल्स प्लेयर के अंदर रखूंगा एंड इतने टाइम में मैं खुद भी हील हो जाऊंगा एंड मेरा शील्ड भी वापस से रिकवर हो जाएगा। तो फिर क्या था, मैंने इस पर बहुत ज़्यादा पल्स प्लेयर थ्रो करना शुरू किया एंड इसके अटैक करने से पहले ही मैं इसके ऊपर पल्स प्लेयर फेंक रहा था एंड ऑल्सो इसका कैच होने के भी चांसेस थे, बट जो भी हो मैंने बहुत ज़्यादा पल्स प्लेयर फेंके एंड इसके बाद ही वापस अपने घर जा रहा था। बट जो भी हो अब डिस्टेंस काफ़ी हाई हो चुकी थी तो मैं पल्स प्लेयर थ्रो करने की ट्राई कर रहा था, बट उसी बीच ही भाई मेरे फेल ग्लोब ने इसके ऊपर एक अटैक की एंड ये मर गया। यार ये मेरे साथ ही क्यों होता है यार, मतलब देख रहे हो मैं इसे इतना मुश्किल से कैच कर रहा हूँ, आधे घंटा बैटल की एंड ये ऐसे ही मर गया। वैसे इसके मरने के बाद मैं इसके अस्थियाँ लेने आया बट पता नहीं इसके सारे मटेरियल्स कहाँ गिर गए थे जो कि मुझे मिले ही नहीं। वैसे जो भी इसी बीच में एक लेवल अप भी हो गया था जिसके खातिर मुझे थोड़े बहुत टेक्नोलॉजी पॉइंट मिले थे। एंड बाय the way फिर मेरे को एक बात याद आई कि इस मैप में दो दो जर्मन टाइट थे। तुम लोग को याद होगा कि अगले वीडियो में मैंने तुम लोग को बताया था कि इस मैप में दो दो जर्मन टाइट मेरे को मिल गए थे। तो फिर मैंने अब डिसाइड कर लिया कि मैं सेकंड जर्मन टाइट को पकड़ने जाऊंगा जो कि बहुत दूर रहता है, बट उसी बीच मेरे को गुफा मिल गया। तो फिर क्या था, मैं उस गुफा वाले डंजन के अंदर रश कर दिया जहाँ पर मैं पूरा अंदर की ओर निकल पड़ा एंड अंदर यहाँ पर एक बॉस था जो कि काफ़ी कमजोर था because ये मेरे एक गोली के अंदर पूरा लो हो गया। एंड फिर मैंने इसके ऊपर अपना पल्स पेयर फेंका, मतलब हाँ नॉर्मल पल्स पेयर भी इसके ऊपर काम कर गया था एंड वन थ्रो में ये बेचारा कैच हो गया जो कि काफ़ी ईजी था। मैंने भी इसे कैच करने के बाद मैं निकल गया और आगे उस जर्मन टाइट को ढूंढने। एंड यहाँ पर जो आगे तुम एक स्कल देख रहे हो ना भाई, इसी के अंदर रहता है वो जर्मन टाइट। एंड पता नहीं ये बड़ा सा हड्डी का ढांचा भाई कौन से पल का है, मतलब सोचो वो पल कितना बड़ा होगा, शायद से गेम वाले उसे बाद में ऐड भी कर दे गेम में। बट फिर मैं इस हड्डी के बहुत ज़्यादा करीब आ जाता हूँ एंड यहाँ पर मेरे को देखने को मिलता है और एक जर्मन टाइट जो कि मेरे को चाहिए भी था। तो फिर नीचे आने के बाद मैं इसे बैटल शुरू करता हूँ एंड मैंने ग्लोब इसके ऊपर पहले अटैक कर दिया था। मेरे भी अगली बार जर्मन टाइट से लड़ने के बाद इस वाले से लड़ने के लिए मेरे पास काफ़ी सारा एक्सपीरियंस था, मतलब मुझे पता है कि जर्मन टाइट कैसे अटैक करते हैं। वैसे इन सब के बीच ही मेरे ग्लोब ने जर्मन टाइट को आसमानों के सफर करा दी, बेचारे को भाई इतना ऊपर पहुंचा दिया।
बट जो भी हो, अभी मुझे पता चल गया था कि फुल ग्लोब इसके ऊपर ज़्यादा डैमेज नहीं दे पा रहा, तो मैंने अपने ओशार्क को भेज दिया। एंड ओशार्क भाई एक बार लड़ चुका जर्मन टाइड से, एंड इसी खातिर ये जर्मन टाइड को लिटरली भाई नानी याद दिला रहा था, लाइक बार बार ये भाई इसको शौक देके पैरालाइज कर रहा। एंड लिटरली ओशार्क ऑसम है। एंड अगली बैटल के बाद अपना ओशार्क भी थोड़ा बहुत लेवल अप हो चुका था, मतलब ये इतना कमज़ोर नहीं रहा, तो इसी खातिर इसने जर्मन टाइड को कुछ ही देर में बहुत ही ज़्यादा ही लो कर डाला। मतलब ओशार्क की तो भाई अभी बात ही अलग है। बट जो भी हो, फिर कुछ देर बाद ये जर्मन टाइड ना मेरे लिटरली पीछे बढ़ गया था मेरे को मारने। एंड ये ओशार्क ने मैं नोटिस कर लिया था, तो इसने जब अपना ड्रैगन रेंज रिलीज किया भाई ओशार्क ने भी इसको फिर से चटकारे दे दिए। आफ्टर that इसने अपना फाइनल अटैक किया जो कि था हाइड्रो कैनन। एंड लिटरली अपने पास अपने शील्ड भी नहीं थी, एंड इसके एक अटैक के साथ मैं लिटरली अब मरने वाला था। तो इसके अटैक से बचने के बाद मैं इसको वापस से पल्स पर फेंकता हूँ, बट उसी बीच मेरे पर एक खतरनाक अटैक करता है, बट मेरी शील्ड अनलॉक हो गई थी तो इसके खातिर मैं बच गया। बाय the way then फिर मैं अपने पल्स पर फेंकता रहता हूँ एंड लिकली सेकंड पल्स के अंदर ये कैप्चर हो जाता है भाई। शायद से जर्मन टाइड मेरे ओशार्क से बहुत ज़्यादा डर गया था कि शायद से ओशार्क इसे वापस से झटके ना दे दे कि क्यों भाई पोकेबॉल में नहीं आ रहा, जल्दी से आ जा। जो भी है भाई मज़ा आ गया यार इस बैटल में। एंड मेरा ओशार्क कितना पावरफुल है मेरे को पता नहीं था यार। भाई वे घर आने के बाद मैंने जर्मन टाइड को चेकआउट किया एंड इसके पास लॉर्ड ऑफ सी का टाइटल था, मतलब तुम कह सकते हो कि ये पानी का देवता जैसा है। तो फिर क्या था, मैंने इस पानी के देवता को अपने घर पे काम पे लगा दिया एंड क्या आती वाटरिंग का काम शुरू कर दिया। एंड लिटरली कुछ ज़्यादा ही बड़ा है भाई, ये कैसे पूछ ला के काम कर रहा है देखो तुम। एंड अगर मैं इस जर्मन टाइड को अपने नॉर्मल जर्मन टाइड से कंपेयर करूँ तो देख लो दोनों के बीच में डिफरेंट, एक भाई इतना बड़ा एंड दूसरा इतना पिद्दी सा लग रहा है भाई, चींटी के सामने भाई हाथी खड़ा कर दिया ऐसा लग रहा है। फिर मैंने अपने ब्रीडिंग फार्म में एक नजर डाली, बट यहाँ पर तो अंडा हुआ ही नहीं था इन दोनों का। मतलब भाई मैं इतने देर से लिटरली वेस्ट से बाहर हूँ, बट इन्होंने एक भी अंडा नहीं दिया। बट जो भी हो, ट्रैवल के बीच मेरे को एक फायर लार्जिंग मिल चुका था, तो फिर मैंने उसे इंक्यूबेट किया एंड इसके अंदर से निकला एक सुजाकू जो कि ठीक ठाक ही है भाई। बट फिर इसके बाद मैं इन दोनों का एक होने का इंतजार करने लगा एंड फाइनली से उसके बाद इन दोनों ने एक लार्ज एक दे दिया था। एंड तुम लोग के कहने पर मैंने एक इंक्यूबेशन का टाइम हटा दिया है, फिलहाल इसको रखने के बाद ही मैं इसे इंक्यूबेट कर सकता। तो फिर क्या था, मैंने इसे इंक्यूबेट किया एंड इसके अंदर से लिटरली निकला अपना किटसन। लिटरली भाई ये मेरे पूरे गेम का सबसे ज़्यादा फेवरेट पल है because ये देखने में इतना ज़्यादा औसम है एंड लिटरली इसको एक लेजेंडरी होना चाहिए था। बट जो भी हो इसके पास अर्थ एम्पायर की एबिलिटी है इसके फादर की वजह से। बाय the way German type से बैटल के टाइम में लेवल अप हो गया था एंड इसी खातिर मुझे कुछ टेक्नोलॉजी पॉइंट मिले थे, तो मैंने उनसे सुजाकू के सैडल को अनलॉक कर लिया। बट उसे क्राफ्ट करने के लिए अपने पास रिफाइंड आयरन इंगट नहीं थे और तुम्हें पता है रिफाइंड आयरन इंगट बनाने के लिए अपन लोग को आयरन एंड कोल की जरूरत पड़ती है। तो आयरन तो मेरे पास बहुत सारे थे, बस कोल की कमी थी। तो इसी खातिर मैं अपने आयरन फार्म में आके बहुत सारे कोल को कलेक्ट कर लेता हूँ एंड फिर किट्स से सब मेल्ट कर पाता हूँ। एंड देख रहे हो ये कितना ज़्यादा ही क्यूट है। लाइक तुम बताओ यार, तुम्हें ये लेजेंडरी नहीं लग रहा? तुम्हें कितना क्यूट नहीं लग रहा? गेम डेवलपर्स ने बेकार में इसमें नॉर्मल पल बना के रखा है भाई, इसको लेजेंडरी बनाना चाहिए था। देख रहे हो ये कितना ज़्यादा ही ऑसम, क्यूट, ताकतवर एंड लेजेंडरी जैसा लुकिंग का है, जो भी अब से ये मेरा फेवरेट पल हो गया। बाय the way then फिर मेरे पास सारे मटेरियल्स हो गए थे, तो मैंने यहाँ पर अपने सुजाकू की शटल को बनाने रख दिया एंड मेरे एनिमीज की मदद के साथ मैंने इसको क्राफ्ट भी कर लिया। जिसके बाद अब मैं राइड कर सकता था अपने सुजाकू के ऊपर, जो कि बहुत ही ज़्यादा ही ऑसम है। तुम देख सकते हो यार कितना ज़्यादा बड़ा है, खतरनाक है एंड इसका भाई पंख धीरे चल रहा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा फास्ट होता है, देखने में भी कितना ज़्यादा ही खतरनाक है। तो फिर मैंने इसकी थोड़ी बहुत टेस्टिंग की एंड तुम्हें पता है मेरे बेस से विलेज कितना ज़्यादा दूर है, बट इसके ऊपर बैठने के बाद यार मैं पलक झपकते मेरे बेस से यार विलेज के बिल्कुल पास आ गया यार। मतलब ये कुछ ज़्यादा ही फास्ट एंड बड़ा है यार, मेरे को तो ये बहुत पसंद आ गया। बाय the way अब मेरे पास न्यू फ्लाइंग माउंट हो चुका है, तो मैंने डिसाइड किया कि अब मैं एक न्यू जगह पे सफ़र में जाऊंगा। तो एक्चुअली मेरे मैप के पूरे ऊपर के साइड में एक बहुत ही बड़ा स्नो बायोम है जहाँ पर मुझे फिलहाल जाना है, तो उसके लिए मैंने उसको मार्क कर दिया। बट स्नो बायोम में बहुत ज़्यादा पावरफुल आइस टाइप पल्स रहते हैं, जिनसे लेने के लिए मेरे को cold resistance refined metal armour की जरूरत है। तो फिर क्या था, मैंने उस आर्मर को जाकर अनलॉक कर दिया अपने टेक्नोलॉजी बार से। एंड फिर जब मैं इसे क्राफ्ट करने आया, मेरे को पता चला कि उसको क्राफ्ट करने के लिए अपने पास हाई क्वालिटी क्लॉथ ही नहीं है। तो फिर मैंने हाई क्वालिटी क्लॉथ को क्राफ्ट किया एंड आफ्टर that fine तरीके से मैं अब क्राफ्ट कर सकता था cold resistance refined metal armour को। तो फिर क्या था, मैंने उसे भी क्राफ्ट कर दिया and thanks for my pearls ये जल्दी से क्राफ्ट भी हो गया। तो अब मेरे को सफर में जाना है बहुत से न्यू पल्स को ढूंढने, बट मेरे पास गोली ही नहीं है भाई, मैं लड़ूंगा किस चीज़ से। तो गोली बनाने के लिए मेरे को अब बहुत सारे रिफाइंड आयरन की जरूरत है। तो उसी के लिए मैं दूसरा टेक्निक यूज़ करने वाला हूँ, जिसके लिए मैंने फर्स्टली अपना डिक्टोइस के शैडल को अनलॉक किया एंड फिर आके इस शैडल को क्राफ्ट भी कर लिया अपने एनिमीज के सहारे। एंड जब ये क्राफ्ट हो गया, मैं निकल गया अपने माइनिंग बेस में, जहाँ पर आके मैंने अब अपने डिक्टोइस को छोड़ दिया। एंड अब इस न्यू शैडल के खातिर डिक्टोइस बहुत ही फास्ट तरीके से इस ओर को तोड़ सकता है। मतलब अब इतना ज़्यादा मेहनत करने की मेरे को जरूरत नहीं, डिक्टोइस ये सारा काम कर देगा। एंड लिटरली कुछ ही देर के अंदर डिक्टोइस ने बिल्कुल से इस बड़े से आयरन ओर को तोड़ के भाई हिस्सों हिस्सों में तबाह कर दिया। एंड फिर मैंने डिक्टोइस से अपने बेस के सारे आयरन एंड कोल को माइन करवा लिया बहुत ही फास्ट तरीके से। मेरी बेस सब काम खत्म होने के बाद अब अपने पास चारों तरफ आयरन एंड कोल पड़े हुए थे, तो मैंने इन सबको उठाया एंड लिटरली अपने पास 450 कुछ आयरन एंड कोल हो चुके थे, जो कि बहुत ही बड़ी अमाउंट है। तो फिर घर पे आने के बाद मैंने इन सबको अभी मेल्ट होने रख दिया। एंड उसी बीच मैं लिटरली थोड़ा घर से बाहर आया ही था ना कि कुछ सुअर ने मेरे पे अटैक कर दिया। एंड इन सालों की किस्मत इतनी बुरी थी कि मेरे सारे पल्स इसके ऊपर मतलब धावा बोल दिए भाई। अपना एनिमीज हाथ से भाई आइसक्रीम छोड़ के इनको मार दिया। मेरे भी इसके बाद मैं कुछ देर के लिए फायर बैम में आया, because मैं बनाने के लिए अपने पास गन पाउडर की कमी पड़ रही थी एंड गन पाउडर बनाने के लिए अपने को चाहिए होता है सल्फर। तो यहाँ पर मैं कुछ सल्फर को लेने आया था जिनको मैंने कलेक्ट किया। एंड जाते वक्त मुझे यहाँ से पेल्डियस एंड नेक्रोमस के स्टैचू देखने को मिली, जो कि लेजेंडरी पल इस गेम के। एंड इनको देख के मैं लिटरली बहुत एक्साइटेड हो गया कि एक दिन तो मैं इन्हें जरूर कैच करूंगा। मेरे फिर बेस आने के बाद मैंने उन सारे सल्फर से बहुत सारे गन पाउडर को बनने रख दिया एंड फिर मेरे सारे एनिमीज ने मिलकर इनको बहुत ही जल्दी तरीके से क्राफ्ट भी कर दिया, जिसके बाद उनसे मैंने बहुत सारे रिफाइन एमोस को भी बना लिया। एंड अब मैं अपने आइस रेजिस्टेंस आर्मर को ट्राई करने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैंने इस फायर आर्मर को निकाल दिया जो कि फायर प्रोटेक्शन के लिए था। एंड यहाँ पर मैंने अपने आइस रेजिस्टेंस आर्मर को लगा डाला, जो कि लिटरली कुछ ज़्यादा ही वाइट लग रहा था। लाइक मैं सेंटा क्लॉस हूँ क्या, इतना ज़्यादा वाइट कपड़े पहन रहा हूँ। बट अब हमने बहुत सारे रिफाइन एमोस को क्राफ्ट कर लिया था एंड अपने पास अभी 416 एमोस है, जो कि काफ़ी होंगे। एंड ये देखो भाई ऊपर अपना फायर ब्रीथिंग ड्रैगन फंसा हुआ है। भाई तुमको दिक्कत क्या है, इतना बड़ा वेस्ट है, उधर घूमो ना, घर के अंदर घुसने की क्या जरूरत है। भाई फिर आइस बाम पे जाने से पहले मैंने अपने सबसे प्यारे दोस्त को खाना खिला दिया, because भाईचारा ऑन टॉप। <laughs> और बाय the way जब मैं जाने वाला था ना, तब मैंने अपनी इन्वेंट्री एक बार चेकआउट की एंड मेरे को पता चला कि मेरे पास तो खाना ही नहीं है, लाइक 2 बेरी से सिर्फ। मतलब मैं अगर इनके साथ सफर में जाता ना तो भाई खाने की कमी की खातिर मैं मर ही जाता। बट जो भी हो, फिर मैंने अपने पल के खाने के बॉक्स से कुछ खाना चुरा लिया। जिसके बाद फाइटिंग के सब मैं रेडी हूँ जाने के लिए एक न्यू सफर के लिए। तो फिर अपने मेन मकसद वाले एरिया के सबसे पास के टेलीपोर्टर के अंदर मैंने यहाँ से टेलीपोर्ट कर लिया था। एंड अब मैं निकल चुका था उस आइस बायोम के लिए। मतलब मैं इसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। तो फिर क्या था, मैं तुरंत अपने सुजाकू को सुजुकी बनाता हूँ एंड निकल पड़ता हूँ आइस बायोम के लिए। जहाँ पर जाने के टाइम मेरे को देखने को मिलता है एक एंशिएंट सिटी। मतलब ये एंशिएंट सिटी तो नहीं, लेकिन एक एडवांस सिविलाइजेशन तो लग रहा है। मतलब मुझे लग रहा है कि कोई एडवांस सिविलाइजेशन ने यहाँ पे आके कुछ घर वर बनाया था एंड फिर आके कुछ खतरनाक पर्सन ने डिस्ट्रॉय कर दिया एंड अब ये अबेंडेंड हो चुका है, मतलब बेकार पड़ा हुआ है। वही ये मैं सोच ही रहा था कि मुझे यहाँ पर एक स्टेडियम जैसा जगह देखने को मिलता है जो कि बहुत ही ज़्यादा ही औसम है। एंड मैंने सोच लिया था कि फिलहाल में मैं इसको कुछ तो अच्छा यूज़ करने वाला हूँ। भाई the way यहाँ पर ना भाई चार चार चेस्ट थी, तो मैं चेस्ट को लूटने तुरंत चला गया। एंड फिर आगे आने के देखा कि एक ब्रॉन्ज चेस्ट एंड दो दो गोल्ड चेस्ट भी रखे हुए थे। तो फिर क्या था, मैंने उन सब gold chest and bronze chest को लूटा एंड मैं इनको लूट ही रहा था मजे तरीके से कि उसी बीच मेरे को ये वाला डियर देखने को मिल गया। अब तुम देख सकते हो कितना ज़्यादा औसम लग रहा। तो मैं डिसाइड किया मैं इसे कैच तो करूँगा ही। एंड लिटरली यार कितना कूल लग रहा। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ पर अपना पल्स को फेंकने के लिए ट्राई की, बट अब बेचारा उससे पहले ही मारा गया। यार वीडियो को एक लाइक करके तुम लोग इनके लिए एक श्रद्धांजलि दे ही सकते हो। तो 1 लाइक is equal to 1 श्रद्धांजलि टू डेड पोकेमॉन। तो इंसानियत के खातिर ही सही तुम इनके लिए लाइक तो कर सकते हो।
कोई तरीका है भीख मांगने का?
एंड अगर तुम लोग सब्सक्राइब करते हो ना तो मैं इस जगह के अंदर लिटरली अपने एक बेस बनाऊंगा जो कि बहुत ही ज़्यादा ऑसम एंड बड़ा होने वाला है। तो जल्दी से तुम लोग सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। मैं फिर मैं यहाँ से देख ही रहा था कि पीछे मुझे एक डंजन जैसा जगह देखने को मिला। तो फिर कहता मैं उसके लिए निकल गया, बट उसी बीच मेरे को यहाँ से एक ह्यूज आइस मिला, तो मैंने इसको उठाया एंड आफ्टर एट मैं इस जगह के और करीब चला गया। एंड बाद में मेरे को पता चला कि ये एक डंजन ही है, लेकिन ये बंद हो चुका है एंड शायद से कुछ टाइम बाद खुलेगा, पर जो भी हो देखने में तो अच्छा ही है। मैं भी इसके बाद मैं आइस बायोम की ओर निकल पड़ा एंड मैं बिल्कुल करीब था आइस बायोम के। तो फिर क्या था, मैं आइस बायोम के काफ़ी अंदर निकल पड़ा एंड यहाँ पर जाते जाते भाई मैंने काफ़ी देर तक ट्रैवल की एंड फिर मुझे यहाँ पर एक जमा हुआ रिवर देखने को मिला जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लग गया था। तो मैं इसके करीब निकल गया एंड यहाँ पर कुछ देर जाने के बाद मैंने देखा कि यहाँ पर तो भाई एक गुफा वाला डंजन है। मतलब मैं काफ़ी खुश हो गया because ये बहुत ही हाई लेवल का डंजन है एंड इसके अंदर बहुत ही हाई लेवल का बॉस रहने वाला है। तो मैंने इसके अंदर एंट्री मार दी। इसके अंदर एंट्री मारने के बाद लिटरली अंदर का व्यू तो बिल्कुल अलग ही है भाई। मतलब ऐसा जगह मैंने देखा ही नहीं इससे पहले, कितना ज़्यादा कूल ऑसम लग रहा। मुझे फिर यहाँ पर कुछ लोग थे जिन्होंने मुझे हमला करना शुरू कर दिया एंड फिर मुझे पता चला कि भाई मुझे इससे भी लड़ना होगा। एंड फिर मैं काउंटर स्ट्राइक खेलने लगा यहाँ पर। लिटरली ये palworld में भाई काउंटर स्ट्राइक शुरू कर दिया मैंने। मतलब मेरे को मज़ा तो आ रहा था, बट पता नहीं मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, बहुत अजीब लग रहा था। बट जो भी हो, फिर मैंने और अपने ओशाक ने मिलकर इन सबको चटकारे दिए एंड आफ्टर मैंने इन सबको बहुत गंदे से मारा। मतलब भाई मेरे से काउंटर स्ट्राइक में जीत नहीं पाओगे तुम, because मैं काउंटर स्ट्राइक का 0 ईयर ओल्ड प्लेयर हूँ। मतलब मैंने जिंदगी में खेला ही नहीं काउंटर स्ट्राइक, बट जो भी हो मैंने इन सबको मार गिराया अपने पावर स्किल से। एंड थोड़े बहुत लक से भी। इन सबको मारने के बाद मैं ऐसे जा ही रहा था कि मुझे यहाँ पर कुछ और पल्स दिखे जो कि मेरे को देख के भाग रहे थे एंड इनका बॉस मेरे पास ऑलरेडी है तो इनको कैच करने को बात ही नहीं था। मैं फिर मैं यहाँ पर आगे और निकलता हूँ एंड मैंने अब डिसाइड किया कि मैं अपना फेल ग्लोब के ऊपर बैठ के निकलूंगा because ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा था। तो फिर क्या था, मैं अपने फेल ग्लोब के ऊपर बैठ के बहुत आगे निकल पड़ता हूँ एंड फिर मुझे वो बॉस मिल जाता है जो कि यहाँ का किंग है। एंड ये था एक सुजाकू, मतलब हाँ एक आइस टाइप का सुजुकी कार जो भी है, ये देखने में काफ़ी खतरनाक था। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इसको अपने सुजाकू से भिड़ाऊंगा। तो फिर क्या था, मैंने अपने फायर सुजाकू को भेज दिया आइस के अगेंस्ट एंड मैंने इसके साथ बैटल शुरू कर दी। मुझे लिटरली देखना है कि मेरा सुजाकू क्या अपने इस आइस वाले फॉर्म को हरा सकता है। एंड मुझे मज़ा भी आ रहा था एक सुजाकू को दूसरे वाले से लड़ाने में, बट इसने कुछ ही टाइम के अंदर मेरे सुजाकू की तो भाई बिल्कुल एल लगा दी। बट जो भी हो, फिर मुझे बंद केज देखने को मिला जिसके अंदर रिवॉर्ड वॉल है, बट वहाँ तक जाने के लिए मुझे सुजाकू को कैच करना पड़ेगा। मतलब ये सुजाकू बहुत पावरफुल था जिसने मेरे को फ्रीज कर दिया एक्चुअली में एंड मेरा सुजाकू साला कुछ कर ही नहीं पा रहा है इसके अगेंस्ट। बट लिटरली जो भी हो, मेरे सुजाकू टिक तो रहा था इसके अगेंस्ट, बट लिटरली इन्हें भी सुजाकू कुछ ज़्यादा ही खतरनाक है because ये मेरे ऊपर आइस की कुछ एरोस फेंक रहा था जो कि कुछ ज़्यादा ही खतरनाक थे। बट मैं इन सबसे बच के इसके ऊपर डैमेज तो देता हूँ, बट एक्चुअली ये बंदा इससे भी बच जाता है। एंड उसके बाद हमारी बैटल ना इसके साथ बहुत देर तक चलती है, जहाँ पर मैं और सुजाकू मिलकर इसको लो करने की ट्राई करते हैं एंड हम लोग कर भी पा रहे थे स्लो। एंड बहुत देर की बैटल के बाद फाइनली किसी बंदा लो हो चुका था एंड अब फाइनली बारी थी इसे कैच करने की। तो मैंने अपने सुजाकू को don't attack का कमांड दे दिया था कि इसे मारे ना, एंड फिर मैं इसे खुद लो करने लगा, वरना मेरा सुजाकू भाई इसे मार ही देगा। अरे फिर मैंने इसको थोड़ा बहुत लो किया एंड आफ्टर that मैंने अपना एड्रेस पर रेडी कर दिया इसके ऊपर थ्रो करने के लिए। एंड आफ्टर that मैंने इसके ऊपर थ्रो किया एंड मुझे पता था कि एक पल्स पे मैं तो आने नहीं वाला एंड ऐसा होता भी है। एंड फिर मैं अपने सेकंड पल्स पे थ्रो करता हूँ एंड मुझे पता था कि इसमें भी नहीं आने वाला एंड क्या ये सही भी होता है। बट जो भी हो, मैं यहाँ पे आने से पहले प्रिपरेशन करके आया हूँ एंड मेरे पास 21 पल्स प्लेयर है अभी तक, तो मैं तो भाई इसको कैच करके रहूँगा। तो फिर क्या था, मैं बहुत देर तक इसको पल्स प्लेयर फेंकते रहता हूँ एंड ये बंदा अपना नक्शा दिखाता ही रहता है, मतलब नहीं आऊँगा नहीं आऊँगा नहीं आऊँगा, बट जो भी हो एंड ऑफ the time इसे आना ही पड़ता है। एंड फाइनली भाई वो एक कैच एक्वा सुजाकू जो कि पावरफुल तो है। मतलब इसके बाद मैं रिवॉर्ड हॉल की ओर दौड़ पड़ा एंड यहाँ के चर्च से मैंने कुछ रिवॉर्ड्स कलेक्ट कर लिए, बट इसके अंदर से लिटरली मेरे को कोई टेक्नोलॉजी फंड नहीं मिला, उल्टा मुझे कुछ डायमंड वायमंड मिल गए थे एंड कुछ पेंडेंट मिले थे। एंड अब मुझे इस आइस बाम के बहुत ज़्यादा और अंदर जाना है, बहुत ज़्यादा और सफ़र करना है। तो फिर क्या था, मैं निकल जाता हूँ अपने सुजाकू के ऊपर बैठ के आइस बाम के और अंदर। एंड फिर बहुत देर तक मैं ट्रैवल करते रहता हूँ, यहाँ से वहाँ घूमता रहता हूँ because मुझे यहाँ से एक बहुत ही पावरफुल पल चाहिए था। मैं काफ़ी देर घूमने के बाद मुझे कोई पावरफुल पल तो मिला नहीं, बट ये मोटू फैमिली मिल गई, ये मोटू पल्स की फैमिली जो कि आइस टाइप की थी। एंड इसने मेरे को देखते पता नहीं भाई मेरे पे हमला करना शुरू कर दिया था। मतलब शुरुआत तो मैंने की थी, बट क्या जरूरत थी भाई इतने पावरफुल अटैक करने की। मैं सुजाकू को भी इन्होंने हिला के रख दिया था भाई। बट जो भी हो, फिर मैं अपने सुजाकू के ऊपर से नीचे उतर गया एंड आफ्टर that अब आया था इनको इनके हमले के जवाब देने की। तो मैंने अपने सुजाकू को अटैक का कमांड दे दिया था एंड आफ्टर that मैंने इनके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया एंड ये बेचारे भाई कुछ कर ही नहीं पा रहे थे। तो सुजाकू ने तो इनमें से एक दो को मार ही डाला एंड बाय the way फिर उनके बाकी कुछ मेंबर्स बचे हुए थे, तो मैंने इनमें से एक को कैच करने की ट्राई की एंड लिटरली भाई ये लोग भी नखरे दिखा रहे थे, लाइक यहाँ के वाले तो नखरे क्यों दिखाते हैं। But end of the day जैसे जैसे मैंने इनमें से दो को कैच कर लिया, भाई मेरी जान निकल गई इसमें। बट जब भी मैं इन लोगों को कैच करके जा रहा था मुझे यहाँ से एक क्रिस्टल मेमोरी देखने को मिला। भाई मेमोरी को भी क्रिस्टल का, ये लिटरली ऑसम है भाई। फिर मैंने इसके साथ बैटल शुरू की, मैंने सुजाकू को don't attack का कमांड दिया था कि इसे मार ना दे एंड फिर मैंने इससे कुछ और डैमेज दी एंड उसके बाद मैं अपने पल्स पे इसके ऊपर थ्रो कर दिया एंड लिटरली ये एक पल्स के अंदर कैच तो हुआ ही नहीं, उल्टा पता नहीं भाई ये कहाँ चला गया। एंड फिर मैंने आसमान की ओर देखा एंड मेरे को पता चला कि ये तो फ्लाइंग राइड करने गया है, मतलब आसमान के ऊपर कहाँ उड़ के जाता है भाई ऐसे। भाई ये फिर इतना ऊपर जाता है कि ये गायब हो जाता है एंड अगर ये नीचे आता भी है तो मर जाएगा। मुझे भी इसके बाद मैंने आइस में बहुत देर तक और सफ़र की, बहुत ज़्यादा मैं और पल्स को ढूंढने की कोशिश की एंड उसी बीच मेरे को ये दो पल देखने को मिले जो कि काफ़ी ज़्यादा कूल लग रहे थे एंड काफ़ी ताकतवर भी लग रहे थे। तो फिर क्या था, मैंने इन लोगों को थोड़ा बहुत डैमेज दी अपने सुजाकू की मदद से एंड ऑल्सो फिर मैंने इनमें से एक को कैच करने की ट्राई की, जहाँ पर पहले पल्स प्लेयर तो उनके ऊपर मिस हो गया था बट दूसरे पल्स प्लेयर के अंदर लकीली ये बंदा कैप्चर हो रहा था। बट यहाँ के परंपरा के खातिर ये लोग ने थोड़ा बहुत घमंड दिखाया but end of the day इसको कैच होना ही पड़ा। मतलब मैंने जैसे तैसे इसको कैच तो कर लिया था, जो भी है अच्छा है। इसके बाद मैं यहाँ पर ऊपर उठा ही था कि मुझे नीचे एक बहुत ही खतरनाक जमा हुआ पूल देखने को मिला। तो मैं इस पूल को देखने के लिए उसके पास चला गया because ये मुझे बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था। बट एक्चुअली मुझे इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पर लिटरली भाई फ्रॉस्टेलियन रहता है इस गेम के एक लेजेंडरी पल। एंड लिटरली मैं इसे ढूंढ रहा था एंड ये मुझे ऐसा मिल जाएगा मुझे पता ही नहीं था। देखो ये कितने आराम से सो रहा है, लेकिन इसके चैन के दिन हम तोड़ेंगे, इसको दिखाएंगे कि आपका बाप कौन है एंड इसको कैच करेंगे। मैं जब इसके पास जाकर मैं गन रिलोड करता हूँ इसके ऊपर हमला बोल देता हूँ एंड फिर ये उठता है भाई। एंड इसको मैं हराने के लिए सबसे पहले ऊपर चलाता हूँ because मुझे लगा था कि मैं जैसे एनुबिस को हरा चुका हूँ, ऊपर से गोली मार मार के मैं भी इसको हरा सकता हूँ कि नहीं, ये मैं देखने के लिए ऊपर चला गया। बट फिर इसने औकात दिखा दी मेरी एंड बता दिया कि ये गेम के चार पावरफुल लेजेंडरी में से एक है एंड इसने हवा में मेरे पर बहुत खतरनाक अटैक की जिसके खातिर मैं सुजाकू की बहुत ज़्यादा हेल्थ चली गई थी एंड मुझे पता चल गया था कि मैं इसको आसमान से तो हरा ही नहीं सकता। तो फिर मैं नीचे आता था इससे बैटल करने के लिए एंड मैं सुजाकू की बिल्कुल रेडी था। बट ये देखो सुजाकू की ओर देख तो रहा है लेकिन अटैक भाई ये मेरे पे कर रहा है। मतलब ये पोकेमॉन कितना ज़्यादा खतरनाक है, एक को देख रहा है दूसरे को मार रहा है भाई। एंड ऊपर से कोल्ड रेजिस्टेंस आर्मर पहनने के बाद भी मुझे ठंड लग रही थी because ये पोकेमॉन को ज़्यादा खतरनाक है। तो मैंने अपने सुजाकू को निकाला ठंड को कम करने के लिए। बट जो भी हो आफ्टर कुछ टाइम के बैटल के बाद ये मेरे को लिटरली लो कर देता है एंड ऊपर से सुजाकू को हटाने के बाद ही मेरे को ठंड लगना शुरू हो चुकी थी। मतलब मुझे यहाँ से भागना होगा वरना ये मैं सुजाकू को भी मार देगा एंड उसके बाद मैं ठंड से मर जाऊंगा। तो फिर क्या होता है, मैं सुजाकू के ऊपर उठ के यहाँ से भाग जाता हूँ। बट एक्चुअली ये इस बैटल का एंड नहीं है, मैं तुझे वापस हराने आऊँगा फ्रॉस्टेलियन। एंड देखो यार ये कैसे दहाड़ रहा है जैसे कि यहाँ का राजा है। बट जो भी हो हम यहाँ के राजा को कैच करके इस पूरे फॉरेस्ट का किंग बन जाएंगे। मेरे भी घर वापस जाने के टाइम मुझे ये दो पल देखने को मिले जो कि काफ़ी औसम थे। बट फिर मैं घर आ गया था एंड यहाँ पर रात हो रही थी तो मैं सो गया जाके। एंड फिर नेक्स्ट सुबह उठने के बाद ही मैंने फ्रॉस्टेलियन से लड़ने के लिए बिल्कुल प्लान बना लिया था। तो मैंने अपने टीम से एनिमीज को हटाया एंड अपने जर्मन टाइट को रख दिया फायर वाले को एंड फिर मैं निकल पड़ा फ्रॉस्टेलियन से बैटल लेने। And German type fire type था तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली थी। तो फिर क्या था, मैं बहुत ज़्यादा ट्रैवल करता रहा एंड इस ट्रैवल के बीच मेरे को एक आइस किंग पाका दिख गया था एंड मुझे ये बाहर तो ओवरऑल में दिखाई नहीं था। मैं फिर मैं आगे निकल जाता हूँ बहुत ज़्यादा एंड बहुत देर तक ट्रैवल करने के बाद फाइट से मैं आ जाता हूँ फ्रॉस्टेलियन के पास, जहाँ पर नीचे ये बंदा था। तो फिर क्या था, मैं पास आके इससे बैटल शुरू करता हूँ एंड अब इसको लग रहा था कि ये मुझे इजीली हरा सकता है, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है because मैं अपने पावरफुल पल के साथ आया हूँ एंड ऊपर से मैं इसके साथ दिन में बैटल कर रहा हूँ जिसके खातिर मेरे पास एडवांटेज है। तो फिर क्या था, ये अटैक करता है मेरे ऊपर एंड ऑल्सो ये मेरे सुजाकू को बहुत ज़्यादा ही लो कर देता है। एंड कुछ देर के बैटल के बाद लिटरली ये मेरे सुजाकू को मार भी डालने वाला था, बट मैंने जर्मन टाइम में स्विच कर लिया था। एंड आफ्टर it मैं अपने ओशार को भी भेजता हूँ, जो कि यहाँ पर इसके ऊपर ठंडा शॉक बचा तो रहा था लेकिन इसको ज़्यादा डैमेज नहीं पहुँच रहा था एंड ऊपर से पैरालाइज भी नहीं हो रहा था, जो कि अपने ओशार को बहुत दिक्कत कर रहा था। एंड ऑल्सो ये ओशार के ऊपर बहुत खतरनाक हमला भी कर रहा था। एंड फिर कुछ देर के बाद ये लिटरली ओशार को मारने वाला था एक ही शॉट के अंदर कि मैं तुरंत इसे सेव कर लेता हूँ स्विच करके सुजाकू के अंदर। एंड सुजाकू बहुत ज़्यादा ऑलरेडी डैमेज था तो सुजाकू इससे ज़्यादा लड़ भी नहीं सकता। एंड ऊपर से हमने बस इसका 10 में से 1% HP कम किया था, तो फिर क्या था, हम बहुत देर तक लड़ते जाते हैं एंड इसका कम से कम 40% HP को घटा देते हैं। एंड आफ्टर that ये मेरे सारे पल्स को खत्म कर देते हैं एक एक करके। लाइक एक पल को खत्म करता है, फिर मैं ओशार को भेजता हूँ एंड उसके बाद ये ओशार से भी लड़ने वापस आता है, बट पता नहीं क्यों मेरे पीछे पड़ गया था। एंड फिर कुछ देर बाद ये लिटरली मेरे ओशार को मारने वाला था, बट मैंने उसे तुरंत बचा लिया। एंड उसके बाद मैंने यहाँ पर भेज दिया था अपने जर्मन को, जो कि आते वन शॉटली मारा जाता है। भाई कितना पावरफुल बॉस है, बट जो भी हो ये लेजेंडरी में से एक था तो इसको पावरफुल होना तो बनता ही है। बट अब मेरे सारे पोकेमॉन मर चुके थे, मेरे पास बस सुजाकू ने अपना ग्लाइडर ईगल ही बचा था। ग्लाइडर ईगल मैं बैटल के लिए यूज़ नहीं करता, वो बस मेरे को सेव रखता है। बट जो भी हो ये कुछ ज़्यादा खतरनाक बैटल हो चुकी थी। एंड फिर मैं इसके साथ कुछ और देर तक बैटल करता हूँ एंड इसी बैटल के अंदर ये लिटरली मैं सुजाकू को बिल्कुल लो कर देता है। एंड अब मेरा प्लान था कि मैं ऊपर जाके थोड़ा हील कर लूँ सुजाकू और मुझे, ताकि हम दोबारा के से लड़ सके। एंड इसकी HP तो भाई इतनी रहने वाली थी, तो फिलहाल हम थोड़ा ऊपर चले गए एंड ऊपर से ही मैंने इसको डैमेज देने की बहुत कोशिश की, बट एक्चुअली मेरा बस 2-2 का डैमेज लग रहा था, तो फिर मुझे वापस से नीचे भी आना पड़ा इससे लड़ने के लिए। एंड इस बार मेरा सुजाकू इससे बहुत अच्छे से लड़ रहा था एंड मैं भी ऊपर से इसको डैमेज दे रहा था। बट फिर कुछ देर के नाइस बैटल के बाद ही ये मेरे सुजाकू को फिनिश आउट कर देता है एंड मेरा लास्ट होप भी यहाँ से मर चुका था। मतलब अब इसे कैच करना लगभग इम्पॉसिबल है, बट मैंने इम्पॉसिबल कहा है, नामुमकिन नहीं, because मेरे पास एक बैकअप प्लान भी है इसे कैच करने के लिए एंड इस प्लान से मैं इसको बहुत ज़्यादा तड़पाने वाला हूँ। तो फिर क्या था, अपने मास्टर प्लान को काम में लाने के लिए मैं इसे बहुत ज़्यादा डिस्टेंस बनाना शुरू करता हूँ एंड मैं इसे एक दूर पहाड़ी में चला जाता हूँ, जहाँ पर आने के बाद ही अब तुम इसे नीचे देख सकते हो, बट अभी मेरे पे हमला नहीं कर सकता। एंड अब मैं अपने थर्ड बेस मतलब अपने पल के ब्रीडिंग फार्म उसको मैं तोड़ देता हूँ एंड फिर उसे मैं यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ। एंड उसके बाद मैं अपने सारे मरे हुए पल को इसके अंदर हील होने के लिए रख देता हूँ ताकि वापस से इससे बैटल लड़ सके। एंड उसी बीच में यहाँ से ट्रैवल करके अपने मेन बेस वापस लौट आता हूँ एंड यहाँ से आके मैं कुछ पावरफुल पल्स को चुनना शुरू करता हूँ जो कि फ्रॉस्टिलियन से लड़ सके। एंड फिर एक छोटी मोटी टीम बनाने के बाद मैं यहाँ से आ जाता हूँ बहुत सारे पल्स पेयर को बनाने, because मेरे पास कुछ कम पल्स पेयर थे तो मैंने यहाँ से 15 पल्स पेयर को बनाने रख दिया, जिनको फिर मैंने एनिबी से मिलकर बहुत जल्दी बना भी दिया था। एंड और ज़्यादा अल्ट्रा पेयर को बनाने के लिए अपने पास रिफाइन आयरन की कमी पड़ रही थी, तो मैं अपने माइनिंग बेस में आके बहुत ज़्यादा माइन करते हैं आयरन एंड कोल की, जिसके बाद मैं इन सारे आयरन एंड कोल को रिफाइन आयरन इंगट में कन्वर्ट करता हूँ। एंड उसी बीच ना मेरे को सफर के दौरान काफ़ी सारे आइस एग मिल गए थे, तो मैंने इन सबको हैच किया यहाँ से, उससे कुछ ज़्यादा खतरनाक पल्स तो नहीं लेकिन कुछ नॉर्मल आइस पल्स निकल गए जो कि ऑसम ही थे एंड मुझे सारे पसंद आए, खासकर ये आइस किंग पाका। बाय the way उसी बीच में सैंडमैन में वापस आया, जहाँ पर मैंने कुछ पावरफुल पल्स को कैच किया ताकि ये लोग फ्रॉस्टिलियन को हराने में मेरी मदद कर सके। तो इसी बीच मेरे सारे आयरन इंगट मेल्ट हो चुके थे, तो मैंने बारी बारी करके बहुत सारे अल्ट्रा स्पीयर को क्राफ्ट कर लिया था एंड मैं फाइनली से रेडी हूँ फ्रॉस्टिलियन से लड़ने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने इस बेस में ना अपने सारे पावरफुल पल को रिलीज कर दिया जो कि लड़ने वाले हैं फ्रॉस्टेलियन से। एंड मुझे पता है फ्रॉस्टेलियन बहुत ही ज़्यादा ओवर पावर्ड है, बट मेरी टीम भी कुछ कम नहीं है भाई। ये सारे ही एकदम से शक्तिशाली पल्स है जो कि फ्रॉस्टेलियन से लड़ सकते हैं। भाई उसके बाद मैं फ्रॉस्टेलियन के ऊपर हमला करना शुरू करता हूँ एंड फ्रॉस्टेलियन फिर दौड़ के अपने बेस आ जाता है जहाँ पर मेरे सारे पल्स भी थे। तो फिर क्या था, इनकी बैटल शुरू हो जाती है एंड फिर पलक झपकते ही फ्रॉस्टेलियन मेरे पल्स के ऊपर अटैक करता है एंड मेरे पल्स भी इसके ऊपर अटैक करते हैं। एंड इस बार देखो कितने फास्ट तरीके से फ्रॉस्टेलियन की एचपी घट रही है, लेकिन कुछ ही टाइम में इसकी एचपी बहुत ज़्यादा ही कम हो गई। इनमें सारे पल्स से मिलकर उसकी एल लगा दी भाई। बट then फिर फ्रॉस्टेलियन ने अपना एक खतरनाक अटैक को रिलीज किया एंड उसी अटैक के अंदर मेरे काफ़ी सारे पल्स डैमेज हो गए, जिसके बाद भी मेरे पल्स इसके ऊपर अटैक करते जा रहे थे। बट फिर वो हुआ जिसका मुझे डर था, फ्रॉस्टेलियन ने एक ही अटैक के मेरे ज़्यादातर पल्स को मार गिराया एंड ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा खतरनाक थी। मतलब मेरे पल्स यहाँ से ख़त्म हो चुके थे एंड कुछ ही पल्स मेरे बचे थे, तो मुझे अब इनको रिपेयर करना था। बट उसी बीच फ्रॉस्टियन मेरे पे भी अटैक कर रहा था। मतलब देख सकते हो इतने सारे पल के होते हुए भी मेरे पे भी अटैक कर सकता है, लाइक इतना खतरनाक लेजेंडरी है ये। ऊपर से इसने मेरे ज़्यादातर पल्स को मार भी दिया है कुछ ही सेकंड्स के अंदर। मतलब तुम समझ सकते हो मेरे सारे पल्स कितने पावरफुल है, बट फ्रॉस्टियन अकेले इन सबसे लड़ रहा एंड इन सबको मार रहा, तो तुम सोच ही सकते हो लेजेंडरी कितना ज़्यादा पावरफुल है। एंड अब मेरे पास एक ही ऑप्शन बचा था कि मैं अपने सारे पल्स को वापस से रिप्लेस करूँ दूसरे ताकतवर पल्स से। बट एक्चुअली मेरे पास इतने ताकतवर पल्स फिलहाल थे ही नहीं। जैसे जैसे मैं अपने पल्स बॉक्स के पास आया एंड यहाँ पर आके मेरे पास एक आइडिया आ गया था। मैंने यहाँ से अपने सारे बॉस लिलियन लिलियन को छोड़ दिया, जिसके बाद भाई साहब इसकी फटनी स्टार्ट हो गई, because Lilian Lilian की एचपी बहुत ही ज़्यादा है एंड हमने इनको ग्लिच से कैच किया था, तो तुम्हें पता ही है ग्लिच के माल कितने ज़्यादा खतरनाक होते हैं। तो भाई इन लोगों ने मिलकर लिटरली फ्रॉस्टिलियन की बचा डाली भाई। फ्रॉस्टिलियन कुत्ते की तरह यहाँ से वहाँ भटक रहा है, ये लोग इनको मार भी रहे हैं। ऊपर से मैंने बॉस मेमोराइज को भेज दिया है, मतलब बॉस नहीं नॉर्मल मेमोराइज थे, बट भाई ये टिक तो अच्छा रहा था। भाई फिर कुछ देर के बैटल के बाद फ्रॉस्टिलियन लिटरली मेरे को मारने की कोशिश कर रहा है, लेकिन मेरे पास फुटबॉल की तरह यहाँ से वहाँ फेंक रहे, यहाँ से वहाँ फेंक रहे। बेचारे क्या खतरनाक लगाई भाई मेरे पल्स ने इसको। भाई जो भी फ्रॉस्टिलियन भाई अब बिल्कुल से लो हो चुका था, मतलब काफ़ी लो हो चुका था। तो फिर क्या था, हमने इसके ऊपर और गोलियां बरसाई एंड इसको और लो कर दिया एंड ऊपर से मेरे पल्स तो थे ही। भाई इसी बीच फ्रॉस्टियन फिर से मेरे पे अटैक कर रहा था एंड मेरे को फ्रीज भी कर रहा था। मतलब तुम लोग देख ही सकते हो ये कितना ज़्यादा ही शक्तिशाली है भाई, इसको तुम जितना भी मार लो ये बंदा हार ही नहीं मानता। भाई the way then फिर मैं अपना पल्स पेयर फेंक के ट्राई करने वाला था कि क्या कैच हो सकता है। भाई वे सिर्फ 0.36% कैच रेट था एंड जो कि बहुत ज़्यादा ही लो होता है, बट ट्राई तो करना बनता ही था। तो मैंने अपना पल्स पेयर फेंका एंड मेरे लगता है तुम्हें पता ही कैसी है, ये आया ही नहीं एक बार में। एंड फिर मैंने कुछ और पल्स फेंकना स्टार्ट किया एंड मुझे पता था ये आएगा नहीं इतना जल्दी, बट मैं ट्राई तो कर रहा था। बट फिर कुछ देर के बाद 36 से 38% कैच रेट हो गया था एंड मैंने फिर से पल्स फेंका एंड इसमें भी ये बंदा नहीं आया। मतलब मुझे पता चल गया था कि इसको और लो करना पड़ेगा। एंड ऊपर से यहाँ से रात भी हो चुकी थी। एंड फिर ये बंदा मेरे को मारने के चक्कर में अपना सर जाके पत्थर में मार देता है एंड इसको बहुत खतरनाक डैमेज पहुँच जाता है एंड एक ही बार में ये बिल्कुल लो हो जाता है। एंड अब मुझे डर था कि मेरे पल इसको मार ना दे, तो इसी खातिर मैं डायरेक्टली आता हूँ अपने पल बॉक्स के पास एंड अपने प्यारे से पल बॉक्स को यहाँ से तोड़ देता हूँ। इसके खातिर मेरे सारे पल्स वापस से घर पहुँच जाते हैं। बट स्टिल अब फ्रॉस्टिलियन भाई लो हो चुका है एंड लिटरली बंदे ने एंड टाइम तो अपना सरी पत्थर में मार के अपने को लो कर दिया। बट जो भी हो अब फिलहाल मैं इसे कैच कर सकता हूँ। तो मैंने अपने ग्लाइडर ईगल को थोड़ा बाहर निकाल दिया ताकि वो मुझे उसके अटैक से बचाए। तब भाई इसे कैच करने की तो मैंने भाई इसके ऊपर और एक गोली बरसाई एंड आफ्टर मैंने अपना अल्ट्रा स्फीयर फेंकना शुरू किया। एंड तुम्हें पता है ये पावरफुल तो है, बट फर्स्ट थ्रो के बाद मैंने यहाँ पर सेकंड थ्रो किया एंड इस बार मुझे कोई चांस नहीं दिख रहा था कैच होने, क्योंकि लेजेंडरी है यार, ऐसे कैच थोड़ी हो जाएगा। बट फिर फाइनली किसी कैच हो जाता है। I can believe भाई मैंने एक लेजेंडरी पल को सिर्फ एक अल्ट्रा पल्स स्फीयर के साथ पकड़ लिया। मैंने भी ये मरने के बाद मुझे फ्रोजन के खातिर बहुत गंदा डैमेज पहुंच रहा था एंड मैं अपने आप ही मर गया। तो उसके बाद फाइनली मैं अपने बेस वापस आता हूँ एंड मैं चेकआउट करने लगता हूँ अपने फ्रॉस्टेलियन को एंड इसके पास भाई लेजेंड है एंड आइस एम्पेरर है। मतलब तुम सोच सकते हो कितना ज़्यादा पावरफुल है एंड इसके अटैक्स भी बहुत ही ज़्यादा औसम है। मतलब ओवरऑल ये पल बहुत ज़्यादा कूल है। बट ये फिलहाल हम इसके शैडल अनलॉक नहीं कर सकते, इसके शैडल लेवल 48 में अनलॉक होती है जो कि काफ़ी लेट गेम है। बट लिटरली भाई उसे कैच करने के चक्कर में मेरे सारे पल मारे गए, लाइक जितने भी पावरफुल पल थे मेरे सारे के सारे के एल लग चुके हैं। बट जो भी हो हमने लेजेंड को तो कैच किया है। तो फिलहाल मैंने सोची कि मैं इसकी ब्रीडिंग करवाऊंगा ताकि मुझे कुछ अच्छा फल मिल जाए। तो मैंने फ्रॉस्टिलियन को तो रखा, मेरे पास ज़्यादा ऑप्शन फिलहाल नहीं थे because मेरे सारे पल मरे पड़े थे। तो मैंने अपने इस बड़े से सुजाकू को उठाया एंड उसको रख दिया मेल पल के लिए। एंड अब देखना है कि ये दोनों ब्रीड करके कौन सा पल निकालते हैं। मतलब फ्रॉस्टिलियन एक लेजेंड है एंड ऑल्सो अपना जो सुजाकू है वो भी किसी से कम नहीं है। तो देखना है कि इन दोनों के मिश्रण से कौन सा पावरफुल पल निकलता है। तो फिलहाल मैंने सोच लिया था कि जब तक इनका ब्रीडिंग हो रहा है तब तक मैं AFK चला जाऊंगा। तो फिर क्या था, मैं यहाँ से चला गया था AFK and फिर बहुत देर तक यहाँ से रिकॉर्डिंग चलती रही, मैं चला गया था बाहर। नीचे मैं तुम लोग को 100x speed पे ये वीडियो दिखा रहा हूँ एंड तब जाके ये वीडियो इतना देर लग रहा था, तुम समझ सकते हो कितना देर रिकॉर्ड हुआ होगा। एंड आफ्टर that जब रिकॉर्डिंग यहाँ से बिल्कुल कंप्लीट हो गई तब रात भी हो चुकी थी एंड फिर मैं बैक आ चुका था। तो ये मैं बैक आ गया। बाय the way इसके बाद फाइन जाके मैं चेकआउट करने लगा कि यहाँ पर कितने एग हुए हैं एंड यहाँ पर लिटरली चार चार ह्यूज लार्ज मतलब ह्यूज फायर एग हो चुके थे, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंड शायद इनमें से एक के पास तो लेजेंड होगी होगी, बट जो भी है मैं जाके अपने बेस में आराम से सो गया। बट जो भी हो नेक्स्ट बहुत मैं आ गया इसको देखने के इस इंक के अंदर से कौन सा पावरफुल लेजेंडरी निकलता है। मतलब हाँ लेजेंडरी का बच्चा है तो लेजेंडरी पल्स तो निकलना ही चाहिए। तो फिर क्या था, मैंने इनको इंक्यूबेट होने डाला एंड फिर मैंने इन सबको डाल दिया एक एक करके एंड अब मैंने इंक्यूबेट करने आ गया था। तो सबसे पहले एक से तो निकला था सुजाकू, जिसके पास कोई अच्छी खासी मतलब एबिलिटी नहीं थी, मतलब लेजेंड नहीं था। एंड दूसरे वाले से मैंने निकला एंड तीसरे वाले के पास फाइनली से लेजेंड था, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंड चौथे वाले के पास तो लिटरली लेजेंड, Ice impeller and deet lover, तीन तीन खतरनाक एबिलिटी थी भाई। लिटरली इतने पावरफुल पल्स जन्म कैसे लेते यार। भाई उसके बाद मैंने अपने फ्रॉस्टिलियन को चेकआउट किया एंड सच में भाई इसकी आंखें इतनी सैड लग रही थी मेरे को। शायद से मैंने इसको जैसे कैच किया था ना, सारे पल्स पिटवा के उसे वो टेक्निक अच्छा नहीं लगा एंड इसकी वजह से बहुत ज़्यादा सैड हो चुका है बेचारा फ्रॉस्टिलियन भाई, इसकी तो एल लग चुका है। <laughs> वैसे फ्रॉस्टिलियन को पकड़ने के टाइम मैंने अपने थर्ड बेस को तोड़ दिया था, मतलब मुझे अभी जाके वापस उसे रिबिल्ड करना पड़ेगा। तो मैं निकल पड़ा अपने थर्ड बेस के इधर, जहाँ पर सब कुछ टूट फूट चुका था, because मैंने जब अपने पल बॉक्स को तोड़ा था तब यहाँ से सब चीज़ टूट गई थी सिर्फ पल्स के बेड्स के अलावा। तो फिर क्या था, मैंने वापस से यहाँ पर अपना पल बॉक्स बिल्ड कर दिया एंड इसके हो जाने के बाद क्या कि रेगुलर पल्स जैसे कि अपने प्यारे से चिकी पीस, मतलब मुर्गे देने वाले अंडे, मतलब अंडे देने वाले मुर्गी एंड सारे काव एंड अपने जो हनी बीस होते हैं सबको छोड़ दिया। एंड अब मुझे इनके लिए रैंच लगाना है, बट उसके लिए एक्चुअली अपने पास फाइबर की कमी है। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से एक एक्स को बिल्ड किया एंड इसको लेके फिर मैं निकल पड़ा पास ही के पेड़ों के पास, जहाँ पर मैंने जाके बहुत सारे पेड़ काटे एंड फाइबर को कलेक्ट किया। एंड फिर मेरे दिमाग में एक आइडिया आया जिसके लिए मैं अपने मेन बेस में आ गया एंड यहाँ से मैंने बहुत सारी चीज़ों को कलेक्ट की एंड ऑल्सो मैंने बहुत सारे सीमेंट्स को भी बनाया, जिनको बनाने के बाद मैंने यहाँ से 1700 पैलेडियम फ्रेगमेंट को भी बनाया, जो कि तुम सोच सकते हो कितनी बड़ी अमाउंट है। एंड उसी बीच मैंने एक ऐसे स्टोरेज को बनाया जहाँ पर 3 स्लॉट थे एंड यहाँ पर मैं अपने आर्मर्स को रखने वाला था, like fire armour, normal armour and ice armour. And जब भी मुझे जिस आर्मर की जरूरत पड़ेगी मैं यहाँ से वो आर्मर यहाँ से ले लूँगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। वही भी उसी बीच में थर्ड बेस पर अटैक हो गई एंड अटैकर्स बहुत ही ज़्यादा हायर लेवल के थे। तुम्हें पता है मेरे यहाँ के जो पल्स है ना वो भी 9, 10 एंड 12 लेवल के हैं, मतलब कुछ ज़्यादा ही कम लेवल के मेरे पल्स हैं। इसी खाते में ज़्यादातर पल्स यहाँ पर मारे गए भाई, इन्होंने आके सबको मार दिया यार। फिर मैंने अपने फ्रॉस्टियन को भेजा एंड फिर फ्रॉस्टियन ने आते इन सबको संभाल लिया, मतलब फ्रॉस्टियन ने आते इन सबको मार दिया। बट भाई इसी बीच इन्होंने मेरे सारे पल्स को, लगभग ज़्यादातर पल्स को ना मार गिराया था, because वो सारे कम लेवल के थे। But end of the time मेरे फ्रॉस्टियन ने आके ऐसे सब संभाल दिया और तुम लोग देख ही सकते हो भाई मेरे सारे पल्स की एल लग चुकी है, जो भी है भाई बहुत बुरा हुआ इनके साथ। मुझे अब मैं यहाँ पर एक न्यू स्ट्रक्चर बनाने के लिए रेडी हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ से हॉट स्प्रिंग लगाने का सोचा, मतलब हाई क्वालिटी हॉट स्प्रिंग को, जिसको मैंने यहाँ पर सेटअप कर दिया। एंड उसके बाद मैंने एनिबस बना के इसे बना भी डाला, जिसके बाद मुझे कुछ रॉक्स की जरूरत थी तो अपने मेन बेस में आया। एंड यहाँ पर देखो 9999 इतने सारे रॉक्स है भाई, मैं क्या बताऊँ यार। मैंने फिर मैं रॉक्स को लेकर अपने इस बेस में आ गया एंड यहाँ पर मैंने बहुत सारे रेंच बैठाना शुरू की एंड मैंने यहाँ पर 3 साइड में 3-3 रेंच को बैठाया, जिनको फिर मैंने एनिबस ने आके बना भी डाला। एंड फिर इनको कंप्लीट करने के बाद फाइनली से ये बेस कुछ ऐसा लग रहा है, जो कि तुम देख सकते हो कितना ज़्यादा औसम है। लाइक मुझे तो बहुत पसंद आया। तुम इसको रेटिंग करो 10 में से तुम्हें कितना रेट करना है इसे कमेंट कर सकते हो। भाई भाई एनिबिस ने ये सारा काम किया था, तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक एनिबिस की स्टैचू भी लगा दी। एंड आफ्टर that अब ये बेस कुछ ऐसा लग रहा है, मतलब तुम लोग सच में इसे कमेंट में रेटिंग करना है कि तुम 10 में से इसे कितना रेट करना चाहते हो। बाय the way यहाँ पर कुछ पल बैट कम पड़ रही थी, तो फिर मैंने यहाँ पर कुछ और पल्स के बैट दे दिए। एंड इसके बाद फाइनली इस बेस का काम अब कंप्लीट हो चुका है, तो मैं यहाँ से निकल पड़ा। बाय the way then फिर मैं अपना मेन बेस में आता हूँ एंड यहाँ पर आने के बाद मैं सोचता हूँ कि यार देखो मेरा बेस पूरा बिखरा पड़ा हुआ है। लाइक तुम क्राफ्टिंग वाले एरिया को देख सकते हो जहाँ पर कुछ मशीन गड़ी हुई है एंड लिटरली यहाँ की मशीन इधर इधर कहीं पर बिखरी पड़ी है। तो मैंने फिलहाल सोचा कि मैं इन्हें असेंबल करूँगा। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से आके सारी मशीन को तोड़ डाली, लाइक जितनी मेरे से हो सकती थी, like weapon assembly line and spear assembly line 2। इन सबको तोड़ने के बाद फाइनली से मैंने इनको रीअसेंबल किया बिल्कुल साइड में।
जहाँ पर ये अच्छी तरीके से फिट हो रहा था। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से इसको लगा डाला एंड आफ्टर में सारे पल्स ने मिलकर तो मेक भी कर दिया। ये होने के बाद मैंने एक न्यू चीज़ अनलॉक की जो कि थी प्रोडक्शन असेंबली लाइन 2। अगर मैं इसको बना लेता तो मैं और बहुत सारे नए चीज़ों को क्राफ्ट कर सकता हूँ। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ पर इस चीज़ को भी लगा डाला एंड आफ्टर 8 फाइव तरीके से मेरे सारे पल्स ने मिलकर ये चीज़ बना भी दी। जिसके बाद ये थोड़ा ग्रीन कलर का लग रहा था, बट जो भी है ये चीज़ भी देखने में अच्छी है। बाय the way then फिर मैंने वेपन असेंबली लाइन 1 को बना दिया because जो अभी तक अनलॉक नहीं हुआ है। बाय the way अब ये बेस कुछ ऐसा देखने को लग रहा है जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। एंड ऑल्सो तुम देख सकते हो बीच में कुछ जगह खाली बच चुका है। तो मैं डिसाइड किया कि मैं यहाँ पर एक ब्रीडिंग फार्म सेट कर दूंगा जहाँ पर मैं ज्यादा से ज्यादा ब्रीडिंग करा सकूँ एंड फ्यूचर में इसकी बहुत जरूरत भी पड़ने वाली थी। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ पर ऑलरेडी 70 के को बनाने रख दिया था एंड इनमें से 43 बन भी चुके थे। तो मैंने इसको लिया एंड दोनों ब्रीडिंग फार्म में इक्वल बांट दिया। जिसके बाद मैंने इस वाले ब्रीडिंग फार्म के अंदर ब्रीडिंग करने के लिए अपने किट्सन को छोड़ दिया because मुझे ये बहुत प्यारा है। एंड ऑल्सो इसके लिए मैंने मेल पार्टनर रखा था अपने उशार को जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। अब देखते हैं कि इन दोनों का मिलकर कौन सा बेबी आता है। फिर मैं अपने दूसरे ब्रीडिंग फार्म के लिए इस बड़े से मॉन्स्टर को उठाने जा रहा था, बट पता नहीं यार ये वाला जर्मन टाइट उठ नहीं रहा था, लेकिन कुछ ज़्यादा ही बड़ा है। तो फिर क्या था, मैं जैसे अपने ब्लेजमट को उठा के ऐसे रख देता हूँ जो कि फीमेल थी एंड फिर मेल के लिए मैं अपने इस सुजाकू एक्वा को रख देता हूँ। एंड अब इन दोनों के ब्रीडिंग से भी कौन सा बल निकलता है ये भी मैं देखने के लिए काफी एक्साइटेड हूँ। बाय the way उसी बीच अपने बेस पे एक रेड गिर गई थी एंड मैंने इस रेड को कंप्लीट करने के लिए छोड़ दिया था अपने फ्रॉस्टालियन को। एंड तुम्हें बताया फ्रॉस्टालियन की पावर कितनी ज़्यादा ही है, तो वो जाती भाई अपने अटैक से इन लोगों को मार डालता है, मतलब वन शॉटली ऑल नॉक डाउन भाई। एंड फिर मैं यहाँ पर खुद भी एंट्री मारता हूँ जहाँ पर आके मुझे इन फ्लाइंग माउंट्स को मारना था। बाय the way ये लोग फिर मेरे को देख के भाग दिए, बट फिर भी मैंने जैसे तैसे इन लोगों को मारने की ट्राई की, बट ये लोग यहाँ से भाग गए। मैंने इनका पीछा भी किया बट मुझे कुछ मिला नहीं। बट उसी बीच मुझे यहाँ से गुफा देखने को मिल गई एंड मैंने डिसाइड किया कि मैं इसके अंदर निकल जाऊंगा। तो इस गुफा के अंदर मेरे को एक पल देखने को मिला जो कि एक्चुअली उड़ने वाला एक सी पोकेमॉन था। भाई जो भी मैंने थोड़ा बहुत डैमेज की एंड आफ्टर that थोड़ा बहुत और डैमेज करने के बाद मैंने इसे कैच कर लिया। एंड फिर मैं यहाँ के बॉस के पास आया जो कि लेवल 13 का था, मतलब ये मेरे सामने मच्छर के अलावा कुछ भी नहीं है। तो फिर क्या था, मैंने इसको डैमेज दी एंड सारे पल्स को यहाँ से खतरनाक डैमेज देने के बाद फाइट से मैंने इस बॉस को भी थोड़ा और डैमेज दिया जहाँ पर ये बहुत इजीली लो हो गया। एंड आफ्टर that मैंने इसके ऊपर एक पल्स पे थ्रो की एंड ऑफकोर्स 100% कैच रेट था तो वन थ्रो कैच। बाय the way इन सब के बाद मैं अपने बेस वापस आ गया। फिर मैं अपने ब्रीडिंग फार्म में विजिट करता हूँ एंड यहाँ पर देखने को मिलता है कि यार किडसन एंड उशाक ने मिलकर एक अंडा दिया है जो कि ह्यूज ग्रास एक था। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ से किडसन को उठाया एंड बाहर फेंक दिया because अपना काम तो हो ही चुका था। एंड अब देखने कि इस एक से कौन सा पल निकलता है। तो फिर क्या था, मैंने इस ह्यूज को उठा डाला एंड इसे हैच करने के बाद इसके अंदर से निकला एक बहुत ही मोटू सा पल जो कि ग्रास टाइप का था, मतलब ये थोड़ा सही तो है। वैसे हम इसके आइस फॉर्म को ऑलरेडी कैच कर चुके हैं जो कि तुमने देखा ही होगा। बाय the way उस बीच इन दोनों ने भी मिलकर एक अंडा दे दिया था जो कि एक फायर एग। एंड उसके बाद मैंने इसको उठाया एंड इसको जाके इंक्यूबेट होने रख दिया। एंड फिर जब ये हैच हुआ ना भाई, इसके अंदर से निकला एक ब्लेजमट, मतलब हाँ ये ठीक ठाक ही है। मेरे फिर रात हो रही थी तो मैं जाके सो गया आराम से। एंड नेक्स्ट सुबह उठने के बाद मैंने देखा कि अपना जो ब्रीडिंग फार्म है इसके लिए अपना ग्रिसबोल्ट काम करने नहीं जा पा रहा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने, एंड बीच में थोड़ा बहुत ग्लिच हो रहा है इसकी वजह से। एंड फिर जब मैं ग्रिसबोल्ट के पास गया भाई वो टेलीपोर्ट हो गया भाई, मतलब क्या यार जादू शक्ति आ गई इस पे। बाय the way next breeding के लिए मैंने किटसन के साथ इस रैबिट को भेज दिया। एंड ऑल्सो मैं वापस इस सफर में जाने के लिए कुछ अल्ट्रास पर बना रहा था, बट यहाँ पर देखो ग्लिच हो चुका है। देख रहे हो वहाँ पर सारे के सारे मेरे एनिमीज अटके हुए हैं एंड यहाँ पर ऑटोमेटिकली काम भी हो रहा है, मतलब इतने दूर से ये लोग काम कर रहे हैं। बाय the way अपने सैंड बायोम में कुछ देर के लिए घूमने जाने वाला था, तो फिर क्या था मैंने यहाँ पर आके अपना हीट रेजिस्टेंस आर्मर को ले लिया एंड इसके साथ मैं निकल पड़ा था सैंड बायोम के खोज में। बाय the way मैं थोड़ा बहुत घूम के जाने वाला हूँ, तो इसी खातिर मैं दूसरे बायोम से होकर जाने वाला था सैंड बायोम में। एंड यहाँ पर एक बॉस भी रहता है, तो काफ़ी देर ढूंढने के बाद वो बॉस मुझे यहाँ पर मैप में दिख गया एंड आफ्टर that मैं उसका पीछा करने निकल पड़ा। एंड नीचे ये जगह बहुत ज़्यादा ऑसम लग रही थी एंड मैंने डिसाइड करा थी कभी मुझे दूसरा बेस बनाना होगा ना, मतलब कोई और बेस, तो मैं यहाँ पर बनाने वाला हूँ। भाई फिर नीचे जाने के बाद वो बॉस मेरे को साइड में दिख भी गया, जो कि बहुत ज़्यादा मोटू है। एंड मैं कुछ टाइम पहले ही मैंने इसका छोटा वर्जन एक से निकाला था। भाई यहाँ पर जाने के बाद मैंने अपने फ्रॉस्टिलियन को थोड़ा बैटल के लिए इन्हें पता आती भाई कोल्ड कोल्ड कर दिया यार, शर्म कर लिया फ्रॉस्टिलियन। भाई the way then फिर मैंने इसके ऊपर अटैक की एंड मेरा फ्रॉस्टिलियन ने एक ही शॉट के लिए इसकी बहुत ज़्यादा एचपी खा ली। एंड फिर क्या था फ्रॉस्टिलियन साला मेरे को भी कोल्ड लगा रहा है एंड खुद उसको भी मार रहा है। भाई फ्रॉस्टिलियन तो बहुत पावरफुल है ही, तो उसके अटैक के सामने कोई और कैसे ही टिक सकता है। तो फिर क्या था मेरे फ्रॉस्टिलियन ने अपनी पूरी की पूरी ताकत लगाई एंड उस बंदे को यार बहुत ही गंदा ही धो दिया। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लो हो चुका था एंड फिलहाल भी मैंने इसे काफ़ी लो कर दिया है। एंड फिर क्या था मैंने इसके ऊपर पल्स पेयर फेंका एंड एक पल्स पेयर में तो ये आने नहीं वाला था, तो मुझे यहाँ पर मल्टीपल पल्स पेयर लगे, बट फाइनली से जैसे तैसे मैंने उस बंदे को अपने पल्स पेयर के अंदर कैप्चर कर लिया। हाँ ये एक अचीवमेंट बोल सकते हो, भाड़ में जाए। मैं जब इसके बाद मैं अपने सैंड मैम के सफर की ओर निकल पड़ा, जहाँ पर कुछ देर ट्रैवल करने के बाद मैं काफ़ी करीब आ चुका था। बाय the way then फिर मैं इसके अंदर भी आ गया एंड यहाँ पर लगभग मैंने आधे घंटे की तरह स्पेंड की एंड उसी सफर में मुझे कुछ खास तो मिला नहीं, बट हाँ मुझे यहाँ पर कुछ चलते हुए मुर्गियाँ दिखी, तो मैंने अपना गुस्सा इन पर उतारा because यहाँ पर ज़्यादा कोई पल्स घूम ही नहीं रहते, तो भाई इनको ही मारना पड़ा मेरे को। एंड इनको मारने के बाद मैंने और बहुत ज़्यादा सफ़र की, जहाँ पे मैं इस आइलैंड के बिल्कुल एंड तक आ चुका था। मतलब तुम देख सकते हो पीछे की साइड ना बिल्कुल समुंदर वमुंदर है एंड कुछ ज़्यादा है नहीं, तो डेवलपर्स भाई लोग कुछ और तो ऐड करो यार। भाई फिर घूमते घूमते मुझे कुछ फास्ट ट्रैवल पॉइंट्स मिल गए थे जिनको मैंने अनलॉक किया एंड आफ्टर that मैं यहाँ से जाने के बारे में सोच ही रहा था, फिर अचानक मेरे को एक शाइनी पल देखने को मिलता है, एक चमकता हुआ लकी पल। अब इसको कैच करना तो बनता ही था, तो फिर क्या था मैं आगे से बैटल करने, बट ये लेवल 50 का था भाई, गेम के सारे पावरफुल बॉस जितने पावरफुल था, मतलब सोच सकते हो जेट ड्रैगन, फ्रॉस्टेलियन, नेक्रोमस जैसा ये पावरफुल है एंड भाई ये कुछ ओवर पावर ही था। बाय the way then फिर मैंने अपने फ्रॉस्टेलियन को इसे लड़ने के लिए भेजा एंड लिटरली फ्रॉस्टेलियन तो भाई फ्रॉस्टेलियन ही है, उसके अटैक के सामने कौन ही टिक सकता है। तो फ्रॉस्टेलियन ने कुछ ही टाइम के अंदर इसकी एल लगा दी एंड आफ्टर that मैं कुछ देर तक इसके साथ बैटल करता रहा, बट बैटल में इसका छोटे भाई ने भी हिस्सा ले लिया था, मतलब साइड से वो भी अटैक कर रहा था, इसके खातिर मेरे को भी दिक्कत हो रही थी। बट जब कुछ ही देर में फ्रॉस्टेलियन ने इसे बहुत ज़्यादा लो कर दिया था एंड अब आया था मुझे इसे कैच करने की, तो फिर क्या था मैंने अपना पल्स पेयर फेंका, बट ये तो भाई था खतरनाक पल एक बार में कैसे आने वाला है। तो फिर बाहर आ गया एंड फिर मैंने इसको थोड़ा और लो किया एंड फिर और लो करने के बाद अब आई इसे वापस से कैच करने की, तो फिर क्या था मैंने वापस से पल्स पेयर फेंका, बट ये कहाँ से कैच होने वाला था। बाय the way जब मैं इसे कैच कर रहा था इसके छोटे भाई ने मुझ पर हमला कर दिया था, एंड अब मुझे इस पर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया था। तो फिर क्या था, मैंने उसकी सर पर टपली बजा डाली। बट उसी बीच पूरी तरीके से रात हो चुकी थी एंड रात में तुम्हें पता है रेगिस्तान में बहुत ज़्यादा ठंडी पड़ती है, इसलिए मुझे कोल्ड लग रही थी। तो मैंने अपने सुजाकू को बाहर निकाल दिया था कोल्ड से बचने के लिए, बट उसका जो छोटा भाई है वो दिक्कत कर रहा था, तो फिर मैंने उसे मार दिया। एंड आफ्टर that इसने दूसरी तरफ मेरे सुजाकू को मार दिया एंड अब मुझे लग रही थी बहुत ज़्यादा ठंडी, मतलब मैं मर सकता हूँ। भाई वे उससे पहले मुझे इसे कैच करना था, तो मैंने अब तो बहुत सारे पल्स फेंका इसके ऊपर, बट ये बंदा भाई कुछ अलग ही जिद्दी है, मतलब बहुत से पल्स फेंकने के बाद भी कैच हो नहीं रहा था। बट then फिर मैंने अपना और पल्स फेंके एंड बहुत टाइम वेस्ट किया एंड अब फाइन तरीके से मेरी एचपी खत्म हो चुकी है एंड मैं यहाँ से मर गया। बट मरते मरते फाइन तरीके से पता नहीं कैसे बट ये पल कैच हो गया। भाई मरने के बाद मैंने पल को कैच किया। मुझे फिर मैंने अपना पल बॉक्स चेकआउट किया, लिटरली वो पल मेरे पल बॉक्स में भी आ चुका था। बाय the way मैं भी इससे काफी टाइम तक बाहर था। यहाँ से किट्सन एंड रैबिट ने मेरे को 4-4 अंडे दे दिए, जो कि कॉमन एग थे, मतलब स्मॉल कॉमन एग, जो कि एक्चुअली सबसे यूजलेस एग थे। तो फिर क्या था, मैंने इन दोनों को तुरंत ही बाहर निकाला एंड लिटरली इन एग से कहाँ निकली भाई, मतलब तुम सोच सकते हो एक गाय जिसके पास अर्थ एम्पायर की पावर है। बाय the way जब मैंने प्रोडक्शन असेंबली लाइन 2 बनाया था तभी अपना बेस अपग्रेड करने के लिए रेडी था, बट मैंने नोटिस नहीं किया था। तो फिलहाल मैंने अपने बेस को अपग्रेड कर दिया था लेवल 19 में एंड उसी बीच में थोड़ा लेवल अप भी हो गया था एंड एक न्यू शील्ड खुली थी जिसका नाम था हाइपर शील्ड। तो फिर क्या था, मैंने अनलॉक की एंड ये बनता है प्रोडक्शन असेंबली लाइन 2 में। ऑलरेडी हमने प्रोडक्शन असेंबली लाइन 2 को बना के रख दिया था, तो इसको बनाने में हमें कोई दिक्कत नहीं। तो हमने शील्ड को तुरंत क्राफ्ट कर दिया एंड अब क्राफ्ट करने के बाद मैंने अपने ओल्ड शील्ड को निकाला जिसकी डिफेंस थी 500 एंड फिर अपने नए शील्ड को चेकआउट किया तो उसकी डिफेंस थी 1000। भाई सोच सकते हो अब मेरी डिफेंस लिटरली डबल हो चुकी है। तो अब मैं बहुत सारे स्ट्रॉन्गर पल से लेने के लिए तैयार हूँ। मैं उसी बीच मेरे को लगा कि मेरे बीच में कुछ ज़्यादा बड़े बड़े पल घूम रहे हैं एंड मुझे उनके सोने देने के लिए अच्छा एक बेस बनाना चाहिए ताकि वो लोग सो सके। तो मैंने डिसाइड किया कि मैं इस बेकार से स्ट्रक्चर को तोड़ दूंगा एंड इसकी जगह मैं यहाँ पर एक बड़ा सा घर बनाऊंगा जहाँ पर मैं बहुत सारा लार्ज पाल बेड लगा दूंगा ताकि मेरे बड़े बड़े पल्स सो सके। तो फिर क्या मैंने इसको तोड़ दिया। तो अब ये जगह खाली था, तो अब हम इस जगह पे अपने पल्स के लिए एक बड़ा सा घर बना सकते हैं। तो फिर क्या था, मैं इसे बनाने लग गया एंड तुम लोगों को बताया मैं घर बनाने में इतना अच्छा नहीं हूँ, बट इस बार मैं कर पा रहा था एक्चुअली में भाई, इस बार मैं जल्दी जल्दी कर पा रहा था। तो फिर क्या था, मैं लग गया इसे बनाने एंड बहुत सारी मेहनत और मशक्कत करने के बाद फाइन तरीके से मैंने इस घर को रेडी कर दिया था लगभग, हाँ थोड़ा बहुत तो रेडी कर दिया था। जिसके बाद ये घर कुछ ऐसा दिख रहा था। बट then फिर मैंने ऊपर भी कुछ और लेयर्स ऐड किए, जिसके बाद ये थोड़ा और ऊंचा बन गया एंड फिर मैंने यहाँ पर कुछ सीढ़ी भी लगा दी ताकि मैं ऊपर तक जा सकूँ। हाँ ये ज़रूरी था एंड अब ये सीढ़ी लिटरली मेरे को ऊपर तक ले जा सकती है, जो कि बहुत अच्छी बात है। मुझे फिर मैंने यहाँ पर एक छोटा सा प्लेटफॉर्म बना दिया जिसमें मैं खड़ा हो सकूँ एंड बाद में मैं इसमें अपनी चीज़ें भी प्लेस करने वाला हूँ। एंड फिर मैंने यहाँ पर छत लगा दी जिसको दोनों साइड से मैंने कवर कर दिया एंड फिर यहाँ पर कुछ देर और मेहनत मजदूरी करने के बाद मैंने इस छत को पूरा भी कर दिया जैसे तैसे, मतलब दिक्कत तो हो रहा था बट मैंने हार नहीं मानी एंड मैंने पूरे छत को कंप्लीट कर दिया। जिसके बाद अब ये कुछ ऐसा लग रहा है, मतलब ये घर कुछ बड़ा तो है एंड ऑसम भी है एंड लिटरली मेरे को बहुत ज़्यादा ही पसंद आया। मैंने बस यहाँ पर ऊपर कुछ स्ट्रक्चर लगा दिए एंड आफ्टर इसको कंप्लीट भी कर दिया, मतलब दोनों साइड से ही। एंड उसके बाद इसको कंप्लीट करने के बाद अब ये बस 20% कंप्लीट हो चुका है एंड इसको और कंप्लीट करना बाकी है। मतलब हाँ इधर में लार्ज पाल बेड एंड बहुत कुछ हमें लगाना है, तो उन सबको करना तो अभी बाकी रह गया है। तो फिर क्या था, मैं आ गया यहाँ पर लार्ज पाल बेड लगाने एंड यहाँ पर जगह देख के मैंने यहाँ से लार्ज पाल बेड लगाने की सोची, बट उसके लिए अपने पास हाई क्वालिटी क्लॉथ की कमी थी एंड हाई क्वालिटी क्लॉथ बनाने के लिए हमें 10 वूल की जरूरत पड़ती है एंड फिलहाल अपने पास इतना वूल नहीं थे। तो मैंने जाकर अपनी क्यूट क्यूट लैम्बोस की शिकार की एंड बहुत सारे लैम्बोस को मारा एंड लिटरली उससे मुझे वूल भी मिल रहे थे। बट इनको मारते हुए मुझे थोड़ा बुरा भी लग रहा था मेरे बफी के लिए, बट क्या करूँ यार, मारना तो पड़ता है। तो मैंने यहाँ के सारे पल को एक एक करके मार दिया जो भी यहाँ से जा रहे थे, मतलब कोई नहीं बचेगा यार इस बार। एंड मैंने इन सारे लैम्बोस को फुटबॉल बना दी because उनको मारने के बाद ये लिटरली फुटबॉल की तरह घूम घूम के नीचे भी जा रहे थे, जो कि देखने में तो सेटिस्फाइंग है भाई। वैसे मैं इन सब के बाद में 80 प्लस वूल को कलेक्ट कर चुका हूँ, जिसके बाद मैंने यहाँ से काफ़ी सारे हाई क्वालिटी क्लॉथ बनने रख दिया था एंड मैंने एनिमीज की मदद से ये सारे जल्दी से क्राफ्ट भी हो गए। बाय the way अब मैं पल बेड लगाने जा ही रहा था कि मेरे वेस्ट में दोबारा से रेड पड़ गई एंड फिर मैं तुरंत इन रेड वालों को देखने निकल पड़ा, जहाँ पर ये लोग मेरे वेस्ट के अंदर घुसने से पहले मैंने अपने फ्रॉस्टिलन को छोड़ दिया एंड मेरे फ्रॉस्टिलन ने आते इनके ऊपर अटैक करना शुरू कर दिया एंड कुछ को तो फ्रॉस्टियन ने बाहर ही मार गिराया था। बट ये फ्रॉस्टियन इनको रोकने में नाकामयाब हो गया एंड ये लोग मेरे बेस को निकल पड़ रहे थे। तो फिर मैं तुरंत ही बेस के अंदर घुस जाता हूँ एंड फिर मेरे पीछे पीछे मेरे फ्रॉस्टियन भी आता है एंड मैं गेट को लगा देता हूँ। एंड अब मुझे लगा था ये चीज़ खत्म हो चुकी है, बट ये लोग भाई मेरे दीवार पर हमला कर रहे हैं एंड ये तो भाई कुछ भी नहीं था। मैं फिर बाहर जाता हूँ उनको देखने एंड फिर कुछ देर के अटैक के बाद इन सालों ने लिटरली मेरे घर पर भी आग लगा दिया था। मतलब अब मेरा घर जल सकता है एंड मुझे अब बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया था। तो मैंने तुरंत अपने फ्रॉस्टियन को छोड़ा एंड उसने एक अटैक से इनको मार डाला। बट अब मुझे अपने घर को बचाना है भाई, वो पूरा जल जाएगा यार अगर मैंने नहीं रोका भी। तो मैं तुरंत इस घर के ऊपर आता हूँ एंड जिस हिस्से में आग लगी थी आग ना फैले इसलिए मैं इसे तोड़ देता हूँ एंड अब आग फैल नहीं सकती और मेरा घर लकड़ी का बना हुआ है, अगर मैं इसे नहीं रोकता तो पूरा घर जल जाता। बट अब इन पक्षियों को देखना है भाई, इनकी इतनी औकात कैसे भाई हमला कर दी। बट then फिर मैं इनमें से एक को मार दिया। तो फिर क्या था, मैं अपने बेस में आकर लार्ज पाइल बेड लगाना शुरू करता हूँ यानी यहाँ पर सिर्फ मैं एक बेड लगाता हूँ एंड फिर यहाँ पर कुछ मटेरियल्स कम पड़ रहे थे तो फिलहाल जस्ट मैंने इन लोगों को बस एक लार्ज पर्ल बेड बनाने दिया। एंड ये बनने के बाद मैं अपने घर के अंदर गया एंड घर के अंदर जो दो लार्ज पर्ल बेड थे मैंने उनको दोनों को तोड़ दिया एंड फिर इन दोनों को यहाँ पर मैंने प्लेस भी कर दिया, जो कि देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। एंड फिर इनके बनने के बाद मैं ऊपर आ गया, ऊपर के फ्लोर में कुछ और बनाने। तो फिर क्या था, मैंने यहाँ पर एक रूफ बनाई सबसे पहले तो एंड कुछ ही देर में ये रूफ जैसे तैसे मैंने कंप्लीट कर भी लिया था। जिसके बाद मैंने यहाँ पर गर्म पानी का एक झरना बना दिया एंड उसके साइड में भी सेम मैंने ऐसा ही कुछ एक बना डाला था, क्योंकि मेरे पास नीचे सो सकते हैं, ऊपर आकर आराम से नहा भी सकते हैं। एंड फिर मैंने एनिमेशन मिलकर ये हॉट स्प्रिंग क्राफ्ट भी कर डाला। एंड गाइस तुम लोग बताओ यार ये घर तुम्हें कैसा लगा। बाय the way आज की वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है तो मुझे इस वीडियो को यहाँ पर एंड करना पड़ेगा। एंड ऑल्सो फिलहाल अपना मेन गोल है स्टार बॉस को हराना एंड उसके लिए मैं फ्रॉस्टियन को पकड़ चुका हूँ एंड हमें इसके लिए जेट ड्रैगन को भी पकड़ना है, तो शायद से नेक्स्ट पार्ट में हम उसको भी पकड़ ले। तो फिलहाल के लिए तो गाइस ये पार्ट यहीं पर एंड होती है। And also special thanks to Battle Blood Gaming, Madix Gaming and Gaming Sai, जिन्होंने हमारे चैनल के मेंबरशिप को ज्वाइन करके हमें काफी अच्छे सपोर्ट दिखाया है। सो ये वीडियो तो गाइस यहीं पर एंड होती है। सो thanks for watching, मिलेंगे आप सब लोगों से palworld के और एक 100 डेज वीडियो के साथ।